एक बच्चा मैसेज करता है इंस्टाग्राम पर और बोलता है सर पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, कुछ अच्छा सा तरीका बताओ ताकि पढ़ने में मन लगे। ये जो औरत आप लोगों को दिख रही है ना, पैंसठ साल इनकी एज है, अपने बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने के लिए रेगुलरली 25 किलोमीटर पैदल चलकर ये जाती हैं।
Old age, bad weather, changing syllabus.
आज की डेट में भी सुबह साढ़े चार बजे के करीब ये अपना घर छोड़ देती हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए और लगभग साढ़े छः बजे तक पहले बच्चे के घर पर पहुंचती है।
A 65
एक एक कर कर रेगुलरली बच्चों को पढ़ाती हैं और पढ़ाने के बाद में शाम को आते आते इनको अपने घर काफ़ी लेट हो जाता है। पर लेकिन आज तक का इन्होंने अपना जो स्कूल है जो बच्चों को पढ़ाने जाती हैं, वो हालांकि स्कूल नहीं है, वो ट्यूशन है, ये होम ट्यूशन देती हैं। उसका रीज़न ये है कि ये पढ़ी लिखी नहीं है, इनके पास में डिग्री नहीं है, तो ये जस्ट बच्चों को पढ़ाती हैं और इसके चलते यहाँ पर इनकी रोजी रोटी चलती है। इनके जो हस्बैंड हैं वो बेसिकली बेड पर हैं और ये अपना कमाती हैं, अपना भी एक तरीके से अच्छी ज़िंदगी जी रही हैं, कमाकर खुद से खा रही हैं, किसी के सामने हाथ नहीं फैला रही हैं और एक टीचर बनकर लोगों को एक तरीके से पढ़ा रही हैं और जिन बच्चों को पढ़ाती हैं उनके अच्छे मार्क्स भी आ रहे हैं। तो यहाँ से आप लोग देखते हैं यार, एक इंसान जिसकी एज जो है वो साठ से ऊपर हो चुकी है, रेगुलरली बीस से पच्चीस किलोमीटर चलकर कहीं पढ़ाने जा रहा है और वो काफ़ी अच्छे से डेडिकेटेडली अपना काम कर रहे हैं यहाँ पर, और आप लोग कह रहे हो कि हमारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। तो रियलिटी में सोचो कि क्यों मन नहीं लग रहा है। मैं बताऊँ क्यों नहीं मन कर रहा है, थोड़ा सा कड़वा लग सकता है आप लोगों को। आज की डेट में आप लोगों के पास में सारी फैसिलिटीज़ हैं, घर वालों ने सारी फैसिलिटीज़ आप लोगों को प्रोवाइड करा रखी है। कभी ऐसा फील किया है कि दिन में तीन चार दिन तक आप लोगों को रोटी ना मिले और पानी के भरोसे आप लोगों को रहना पड़े, या फिर कभी ऐसा लगे कि यार आज अगर कमाऊंगा नहीं तो शाम को खाना नहीं मिलेगा। जिस दिन ये फीलिंग माइंड में आ जाएगी ना, उस दिन पढ़ने में मन पास में भटकेगा नहीं, आप लोगों का बेसिकली वो रेस्पॉन्सिबिलिटी आप लोगों की ड्यूटी बन जाएगी और आप लोगों के अंदर से जो डेडिकेशन है वो फूट फूट कर निकलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोगों ने इस चीज़ को ग्रांटेड ले रखा है, मन करेगा तो पढ़ेंगे। भाई साहब आप लोगों का मन जो है ना हमेशा उस चीज़ में करेगा जिस चीज़ में आप लोगों के डोपामाइन रिलीज होते हैं, जिस चीज़ में आप लोगों का मजा आता है। आप लोगों को ये लेक्चर डेढ़ घंटे का लेकर आता हूँ, इसमें आप लोगों को लगता है कि यार कितना सारा पढ़ना पड़ रहा है। आप लोगों को पता है कि जरा सी देर में आप लोग बैठे बैठे जब बैठते हैं मोबाइल खोलकर, अगर उसको टाइम को इकट्ठा करके गिनोगे तो तीन से चार घंटे साइड में उठाकर फेंक देते हो डेली आप लोग डस्टबिन में। उस टाइम को अगर ढंग से यूटिलाइज कर लो तो यहाँ पर बैठकर आप लोग मिनटें नहीं गिनोगे, जो डेली मिनट गिनते हैं ना कई सारे कि हाँ सर ये क्या हो रहा है, सर लंबा लेक्चर हो रहा है, ये हो रहा है। एक दिन में डेढ़ घंटे का लेक्चर आप लोगों को दे रहा हूँ और उसमें इतना सारा पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को कि अगर आज की डेट में आप लोग खुद से पढ़ने बैठोगे तो उसको पढ़ने में आप लोगों को चार से पाँच घंटे लगेंगे, ज़्यादा भी लग सकते हैं। और उसमें आप लोगों को लग रहा है कि जल्दी जल्दी खत्म हो जाए, तो इसका मतलब है कि आप लोग पढ़ाई कर ही नहीं रहे हो, आप लोगों को पढ़ाई जो है मजबूरी लग रही है, आप लोगों को लग रहा है कि किसी तरीके से बस चीज़ें खत्म हो जाएं। अगर पढ़ाई से प्यार नहीं करोगे, अगर आप लोग सो रहे हो और आप लोगों को सपने नहीं आ रहे हैं क्वेश्चन सोल्व करते हुए, पेपर देते हुए, और आप लोग उसमें डूबे हुए नहीं हो, तो भाई साहब रेस में बहुत पीछे हो। अगर दिन अगर किताब उठाते ही आप लोगों के जबाइयाँ आने लगती हैं और आप लोग जो है पढ़ने का मन नहीं करता है, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको उस जॉब की आप लोगों से ज़्यादा ज़रूरत है।
अगर आप नहीं करोगे तो वो इंसान निकाल कर ले जाएगा। तो ये जिसका नहीं कि मन नहीं कर रहा है पढ़ने का, आज रहने देते हैं, वो एक अलग चीज़ है यार, कोई दिक्कत हो जाती है। जैसे एक बच्चा कह रहा है कि सर कल मैंने लेक्चर बनाया, लेक्चर बनाने के बाद में उसको डिकोड करना होता है, फिर अपलोड करना होता है। लेक्चर रिकॉर्ड तो कर लिया मैंने, पर लेकिन जैसे ही अपलोड करने का टाइम आ गया मुझे इमीडिएटली बाहर जाना पड़ा। अपलोड नहीं मतलब डिकोड कर, डिकोडिंग पे लगा के मुझे बाहर जाना पड़ गया, ठीक है। वहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग गया, आते आते जैसे ही मेरा टाइम हुआ तो वहाँ से लगभग पौना घंटा ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो मैंने उसमें बोला लेक्चर में कि जो भी टाइम पर आया, सबसे पहले तो congratulations to all of you, अपनी पीठ थपथपाओ कि आप लोग टाइम पर आ गए। एक बच्चा कह रहा है कि सर खुद तो टाइम पर आए नहीं हो और हमें बोल रहे हो कि टाइम पर आ गए। <laughs> फिर कह रहा है कि वीडियो में कैसे बोल सकते हो जब आप खुद टाइम पर नहीं आ रहे हो। वीडियो मैंने टाइम पर ही रिकॉर्ड कर ली थी डियर, मुझे बाहर जाना पड़ गया, उसकी वजह से थोड़ा सा दिक्कत हो गई, वरना मेरा काम जो है जो मैं डिसाइड करता हूँ उसको करता हूँ, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं आ जाए तो। अब भी वीडियो पूरी रिकॉर्ड हो चुकी थी, पर डिकोड होने में उसको कम से कम तीस से चालीस मिनट लगते हैं, और उसके बाद में फिर अपलोड होने में तो वो भी पूरा लगभग आप लोग मतलब पौने से पौने घंटे से एक मतलब पौने घंटे से पचास मिनट के करीब आप लोग लगा के चलो, और उसमें थोड़ा सा मुझे बाहर जो है टाइम लग गया, उसकी वजह से थोड़ी सी देर हो गई। डेली लेक्चर छः बजे आएगा, छः बजे का मतलब छः बजे है, अगर कोई दिक्कत हो जाती है वो तो एक वो अलग बात है, ठीक है। पर लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो अच्छी चीज़ मुझे लगी, लेक्चर थोड़ा सा लेट हुआ तो कई सारे बच्चों ने पुराना रिवीजन कर लिया, कुछ ने बैच के अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, कुछ ने जो कल का आंसर राइटिंग बचा तो वो कंप्लीट कर लिया। टाइम को यूटिलाइज करना सीखो यार, और मन लगता नहीं है कहीं भी, लगाना पड़ता है। आप लोग रिलेशनशिप में जाते हो ना, मन लगता नहीं है वहां पर, आप लोगों को लगाना पड़ता है। और कैसे लगाना पड़ता है, आप लोग जब इंसान के बारे में जानते हो यार ये कितना अच्छा इंसान है, तो आप लोगों का मन लगने लगता है। आप लोग उससे बातें करते हो तो मन लगने लगता है। तो वहां पर भी आप लोगों को पहले जानोगे उसको तभी मन लगना स्टार्ट होगा। अगर पता चला सामने वाला कपटी है, छली है, आप लोगों को धोखा देने वाला है, आप लोगों से झूठ बोलने वाला है, आप लोगों का मन ही नहीं लगेगा वहां पर, आप लोग उससे दूर होने की सोचने लगोगे तुरंत। तो आप लोगों को ये डिसाइड करना है कि आप लोगों का मन कैसे लगना है, तो पहले उसके बारे में जानो। अगर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कोई सब्जेक्ट, तो इसका मतलब आप लोग उसको टाइम ही नहीं दे रहे हो यार। टाइम तो दो पहले उसको, फिर आप लोगों को समझ में आने स्टार्ट होगा। आई होप कि ये बातें आप लोगों के माइंड में क्लियर हो रही होंगी कि कामयाबी जो है वो वक्त मांगती है, और वक्त हमेशा सब्र, आप लोगों को सब्र सिखाएगा हमेशा। जब आप लोगों के अंदर सब्र आएगा तभी आप लोग एक सही डिसीजन मेकर बन जाएंगे। अगर आप लोग अच्छा डिसीजन नहीं ले पा रहे तो इसका मतलब आप लोगों के अंदर सब्र नहीं है, हफरा तफरी में अपने डिसीजन लेते हो। तो कामयाबी तो वक्त मांगती है, और वक्त हमेशा सब्र मांगता है, और सब्र जो है वो आप लोगों को एक अच्छा लीडर बनाता है। आप लोगों ने देखा होगा जो भी इंसान है ना एक अच्छा लीडर है, कितनी भी समस्या क्यों ना हो जाए उसका दिमाग, उसका चेहरा, एक्सप्रेशन आप लोगों को शांत नजर आएगा। जैसे महेंद्र सिंह धोनी को देखो, कैप्टन कूल क्यों बोलते हैं उस बंदे को। कभी भी किसी भी सिचुएशन क्यों ना हो, मैच हार जाए चाहे जीत जाए, उसकी रिएक्शन सिमिलर टाइप की रहती है, क्योंकि उसको पता है ये एक फेज है। और वो सुना होगा आप लोगों ने अकबर बीरबल वाली कहानी में कि ये वक्त भी गुजर जाएगा, वक्त अच्छा हो चाहे बुरा हो गुजर जाता है। तो ये चीज़ें आप लोगों को समझनी पड़ेगी जिंदगी में। आज का दिन अच्छा नहीं गया तो क्या हो गया यार, कल टाइम पे करेंगे सारी काम, कल फिर से अपना चीज़ें स्टार्ट करेंगे। तो ये चीज़ें जिस दिन से आप लोगों ने टेंडेंसी लेकर आए तब से आप लोगों की चीज़ें जो हैं वो इंप्रूव होना स्टार्ट हो जाएगी।
और इसमें आप लोगों को एफर्ट डालना पड़ेगा, आप लोग नहीं डालोगे तो कोई और डालेगा, ठीक है। आई होप कि माइंड में क्लैरिटी आई होगी। तो सबसे पहले तो बताओ कल का कल का सॉरी कल का दिन आप लोगों का कैसा रहा, जैसा भी रहा, अच्छा या बुरा बताना जरूर। कितना प्रतिशत आप लोगों ने अचीव किया और आज के दिन को आप लोग कैसे लेकर चलने वाले हो उसके बारे में भी आप लोग जरूर बताएगा। इसी के साथ में कोशिश करना रेगुलर अपने आप को टाइम पे लेकर आना। अगर टाइम पर नहीं आते हो लेकर तो फील करो कि क्यों नहीं आए, सॉरी फील करो उस चीज़ के लिए कि हाँ आज डिसाइड किया था टाइम पर ये काम नहीं किया है। फील करना चाहिए यार गलती की आप लोगों ने, अगर अगर गलती नहीं की है तो फिर कोई मतलब ही नहीं है, फिर तो ठीक है चल रहा है, वो चेंज ही नहीं होगा फिर इस तरीके से। तो कोशिश करो उन चीज़ों को थोड़ा सा अपनी ज़िंदगी में लेकर आने की, ठीक है। इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इनका नाम आप लोगों को बताना है, देखता हूँ कौन इनका नाम बता पाता है। अभी रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रोजर फेडरर जो हैं उनके साथ में मैच वगैरह भी खेले गए इनके द्वारा, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ गए थे, ठीक है। अगर एक ऐसे कमरे में आप लोग बैठे हैं जहां पर आप लोग सबसे ज़्यादा समझदार हैं तो आप लोग एक गलत कमरे में बैठे हैं। ध्यान से सुनिएगा, अगर एक ऐसे कमरे में आप लोग बैठे हैं जहां पर आप लोग सबसे ज़्यादा समझदार हैं तो आप लोग गलत कमरे में बैठे हैं, क्योंकि आप लोगों को वहां पर कुछ भी सीखने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए हमेशा कोशिश करो ऐसे लोगों के बीच में रहने की जिससे आप लोग थोड़ा बहुत कुछ एक्स्ट्रा सीख सको जो आपसे थोड़ा ज़्यादा जानते हो। और जहां पर एक जैसी थिंकिंग के लोग बैठे हुए हैं, इसका मतलब यह है कि वहां पर कोई डिफरेंटली सोच ही नहीं रहा है। अगर हर कोई जहां पर आप लोग हैं एक जैसा सोच रहा है तो इसका मतलब कोई कुछ सोच ही नहीं रहा है। इसका मतलब क्या है कि जैसी जिंदगी चल रही है वो उसी को एंजॉय कर रहे हैं, वो अपने टाइम को चेंज करने के लिए तैयार ही नहीं है। हमेशा लीडर जो है ना वो आगे का विजन अपने माइंड में रखता है। और अगर लीडरशिप के बारे में लिखने के लिए कुछ कोटेशन आप लोगों को चाहिए तो ये एक शानदार कोटेशन आप लोग बोल सकते हैं। ये आप लोगों को एथिक्स या फिर एसे के अंदर आप लोग इसका यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। लीडरशिप की क्वालिटी के बारे में लिखने के लिए अगर कोई बात आए तो सोच हमेशा इंसान की आगे की होनी चाहिए। सोचने पे क्या टैक्स लगता है यार, आप लोगों को जिंदगी में कुछ अचीव करने के लिए बोल दिए कोई और आप लोग सोचने लगो कि यार नहीं मेरे से नहीं हो पाएगा, मतलब पहले ही आप लोगों ने हथियार डाल दिए। सोचो तो सही कि हाँ यार कर सकते हैं। सोचने में तो कोई आप लोगों का जीएसटी नहीं लग रहा ना, अपनी सोच तो कम से कम बड़ी रख सकते हो यार एटलीस्ट। बाकी जो होगा नहीं होगा तो बाद में देखेंगे जैसा एफर्ट लगेगा, पर एटलीस्ट सोचो तो सही उस चीज़ के बारे में। इसलिए बोलता हूँ कि अपने टारगेट को हमेशा अपने माइंड में रखो, अपने नाम के सामने लगा दो जो भी बनना है आप लोगों को, जो भी आप लोगों को जिंदगी में बनना है वो अपने नाम के सामने चिपका दो लिख के। जैसे अगर आप लोग बात करो यहाँ पर, मुझे काफ़ी अच्छा लगा, बहुत सारे SLV फैमिली मेंबर हैं, जैसे कि आप लोग देखते हैं IAS ऑफिसर एक SLV फैमिली मेंबर है, उन्होंने अपने नाम के सामने लेफ्टिनेंट लगा दिया, ठीक है। तो इनको आर्मी में जाना है, तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं। और इन्होंने सब जगह नाम चेंज कर दिया। तो अगर आप लोग उसको फील करना स्टार्ट करेंगे, दुनिया हंसेगी, हंसने दो यार, कोई कुछ बोलेगा बोलने दो, आप लोग अपने में मगन रहो, अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से आप लोग एंजॉय करो, तो आप लोग अपने टारगेट को शानदार तरीके से अचीव करते हुए आप लोग नजर आओगे।
ये लेक्चर जैसे ही कंप्लीट होगा पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना और टेस्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड जो तीनों टेस्ट आप लोगों के थे तीनों की पीडीएफ आप लोगों को मिल चुकी है टेलीग्राम पर। इसी के साथ में अगस्त महीने की कंप्लीट पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल चुकी है। अगस्त महीने की कंप्लीट जो वीडियो आती है आप लोग की मंथली करंट अफेयर की, उसकी पीडीएफ मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा चुका हूँ। तो अब मत बोलना कि सर कहाँ पर है चीज़ें मिली नहीं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को टेलीग्राम पर मैं डाल चुका हूँ, तो उनको जाकर आप लोग अपने हिसाब से एंजॉय कर सकते हैं। और फीडबैक जरूर दिया करो यार, एक सेकंड लगती है फीडबैक देने में, जैसा भी आप लोगों को लेक्चर लगता है अच्छा या बुरा, फीडबैक जरूर दिया करो, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर, इसके बारे में आप लोगों से बात करूंगा और डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में कई बार यहाँ पर पूछे जाते हैं। क्या क्या बातें हैं एक एक कर कर हम लोग समझेंगे काफ़ी डिटेल में। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि हम लोग जाकर उनको बुलाकर लेकर आते हैं कि हम फ्री हैं, आओ और हमारे ऊपर लग जाओ, क्योंकि हम लोग जो हैं तुमको अपने ऊपर हावी होने का मौका दे रहे हैं। जैसे कि हम लोग टाइम पर सोते उठते नहीं हैं, हम लोग सही तरीके से खाना नहीं खाते हैं, हम लोग एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो हमारी बॉडी में कई तरह की बीमारी होने लगती है। जैसे कि थायराइड की प्रॉब्लम हो गई, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो गई, कई तरह की सांस की बीमारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, हार्ट की बीमारी, जैसे जैसे फैट बढ़ने लगता है बहुत ही ताकतवर बीमारी है ये, तो आप लोग देखने को मिलेगा। कई तरह के कैंसर हमारी बॉडी में हो जाते हैं। ये सारी की सारी बीमारी जो है हमारी लापरवाही का नतीजा है और इसी बीमारी को हम लोग नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के नाम से जानते हैं। ये एक बीमारी नहीं है, ये इसका बीमारी का पूरा परिवार है। ये इतने अच्छे लोग हैं कि ये परिवार के साथ में रहते हैं। अगर किसी इंसान को, जैसे कि किसी इंसान की बॉडी पर अगर फैट हो गया तो उस इंसान को बहुत सारी बीमारी अपने आप ही गिफ्ट में मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि पूरा परिवार साथ में चलता है, इनका अकेला रहने का मन ही नहीं करता है। ये बोलता है कि तुमको ठीक है कि तुम मोटे हो गए तो कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो गई, अच्छा मोटे हो गए तो डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो गई, अच्छा मोटे हो गए तो थायराइड की प्रॉब्लम हो गई। तो ये पूरा का पूरा पैकेज आता है, छोटा पैकेज बड़ा धमाका। आज की डेट में हमारे देश में जो लोगों की जान जा रही है ना, छियासठ प्रतिशत जान जो है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से जा रही है। इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, मोटे मोटे तौर पर आप लोग जब इसको देखेंगे तो आप लोग हैरान हो जाएंगे। तो ये टॉपिक जो है हेल्थ के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और ये जो नॉन कम्युनिकेबल जो डिजीज मैं आप लोगों से बोल रहा हूँ, इसके ऊपर बाकायदा आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर में, और पूछे जा रहे हैं। बोला जा रहा है कि एनालाइज करना है कि क्या क्या कोज हैं, यानी किसके रीजन की वजह से होती है, क्या ट्रेंड चल रहे हैं, उन्हें ट्रेंडिंग सेक्शन होता है, कौन से ट्रेंड चल रहे हैं जिसकी वजह से ये बीमारियां फैलती हैं ये आज की डेट में, और रिस्क फैक्टर क्या है। आप लोगों को ये बताना है कि गवर्नमेंट क्या कोई स्टेप उठा रही है। गवर्नमेंट के स्टेप उठाने से क्या होता है भाई साहब, जब तक तुम स्टेप नहीं उठोगे, टाइम पर सोना उठना एक्सरसाइज करना, तब तक गवर्नमेंट कितने भी स्टेप उठाते रहे आप लोगों को कुछ नहीं होने वाला है जब तक आप लोग खुद ही स्टेप नहीं उठाओगे, ठीक है। जो टाइम पर उठ रहे हैं, टाइम पर सो रहे हैं, अब वास्तव में बता दो आप लोगों को, आप लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी बीमारियों को दूर कर रहे हुए हैं आज की डेट में। जिस तरीके का माहौल है ना आज की डेट में, आसपास में खाना पोल्यूटेड, आज के डेट में हवा पोल्यूटेड, पानी पोल्यूटेड, सारी चीज़ें आप लोगों को कहीं ना कहीं पोल्यूशन से नजर आएंगी। उस टाइम पर अगर आप लोग टाइम पे सो रहे हैं, उठ रहे हैं, पानी पी रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो आप लोग बहुत ही सही तरीके से अपने आप को थामे हुए हैं। वरना जो ढांचा आप लोगों को मिला है ना, ये बर्बाद होने में टाइम नहीं लगता है जब बीमारी इंसान को लगती है।
अगर बात करें, बोला यह जा रहा है कि देखो डेटा देखना आप लोग देखकर हैरान हो जाओगे, every two second one person under the age of seventies इसकी वजह से उसकी डेथ हो जाती है। हर दो सेकंड में एक इंसान की डेथ हो रही है, यानी कि जितनी देर में मैंने आप लोगों को ये बातें बताई उतनी देर में दो आदमी मर चुके हैं इस बीमारी की वजह से। ये ग्रेविटी है इसकी, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। ये जब तक आर्टिकल खत्म होगा बहुत सारे आदमी निकल चुके होंगे इस बीमारी की वजह से। ये खुद इसका डेटा आप लोगों के सामने यहां पर बताया जा रहा है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। 86% जो डेथ हो रही है वो उनकी है जो कि काफी गरीब तबका है सोसाइटी का, जिनको यहां पर इसका पर्टिकुलर इलाज करवाने का मौका भी नहीं मिलता है। और खुद आप लोग देखो यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने कितनी खतरनाक बोली है, जिसको आप लोग वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, वो कितना शानदार टाइटल लेकर आई है। बोला गया कि इनविजिबल नंबर, किसी को दिख ही नहीं रहे हैं ये नंबर, ये ऐसी बीमारी है ये जो किसी को दिख ही नहीं रही है। 66 यानी कि छियासठ प्रतिशत जो टोटल डेथ हो रही है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से हुई 2019 में। और इसी के ऊपर रिपोर्ट में बोला गया कि invisible number the true scale of non communicable disease, जो आज की डेट में आप लोग देखो उसके बारे में पता ही नहीं है किसी को कि कितनी बीमारी है। आप लोग खुद बताओ, अगर आप लोग नॉर्मली बात करें, दिखने में एक हष्ट-पुष्ट आदमी है कि हाँ यार कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन आपके की शरीर में अगर खुद भी आप लोग देखोगे कई सारी प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। जैसे कि आंखों में प्रॉब्लम है, ठीक है, जैसे मैंने बताया था कईयों को स्किन की प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी, कईयों को मोटापे वाली प्रॉब्लम नॉर्मली देखने को मिलती है, कुछ को डायबिटीज की प्रॉब्लम होगी, कुछ को सांस लेने में कई सारी दिक्कत होनी है, किसी को हार्ट की बीमारी आज के डेट में देखने को मिलती है, किसी को थायराइड की प्रॉब्लम हो रखी है। तो ये सारी ऐसी बीमारी है जो कि कहीं ना कहीं हम लोगों ने अपनी लापरवाही से बुलाई है और इसकी वजह से जो लोगों की जान जा रही है उसका आंकड़ा देखकर आप लोग हैरान हो जाओगे। ये डेटा आप लोगों के सामने, 60 लाख लोगों की डेथ हो गई नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से 2019 में। आप लोगों को लग रहा है कोविड नाइनटीन ने बहुत सारे लोगों को मार दिया, अरे वो तो अफवाह फैला दी यार किसी ने, उससे ज्यादा तो हम लोग हर साल मर जाते हैं। ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर, इतना तो हम लोग हर साल लपेट लेते हैं। 60 लाख लोग ये इंडिया के अंदर है ओनली, ये मत सोचना दुनिया के बता रहा हूं मैं आप लोगों को डेटा। तो इससे आप लोग अंदाजा लगाइए कि किस लेवल पर हम लोग खेल रहे हैं, तो यहां से आप लोगों को समझ में आएगा। ये सारी जो बीमारी है यहाँ पर, ये आराम आराम से आराम आराम से हमारे शरीर में एंट्री करती हैं। पहले कंफर्टेबल जोन बनाती हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप लोग चिड़िया घोंसला बनाती है कहीं पर जाकर तिनका तिनका उठाकर लेकर आती है। ये तिनका तिनका यानी कि दिन दिन जब आप लोग अपनी जिंदगी जी रहे होते हैं तो दिन दिन आप लोग जो है कहीं ना कहीं अपनी जिंदगी को, अपनी हेल्थ को एक डायरेक्शन में लेकर चल रहे होते हैं। अगर आदतें अच्छी होगी तो वो डायरेक्शन ही अच्छी होगी और आदतें बुरी होंगी तो वो डायरेक्शन भी बुरी होगी। कार्डियोवास्कुलर डिजीज 25 लाख लोग निपट गए, इस सांस की बीमारी 11 लाख लोग निपट गए, कैंसर की बीमारी 9 लाख लोग निपट गए, 3.5 लाख लोग निपट गए डायबिटीज से। इससे आप लोग अंदाजा लगाइए हमारी कंट्री में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि अगर कोई थोड़ा सा हेल्दी हो जाता है, मतलब एक तरीके से फैट वगैरह चढ़ जाता है, तो उसको ज़्यादा सीरियसली लेते नहीं है। ऐसे बोलते हैं कि खाते पीते घर का इंसान है। बेटा खाते पीते कब निकल लेंगे ना पता भी नहीं चलेगा। तो अपने शरीर का ध्यान रखना एक इंसान की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर अपने शरीर का भी कोई इंसान ध्यान नहीं रख पा रहा है और अपने शरीर में बहुत सारी बीमारी लेकर बैठ गया है, तो फिर वो दूसरी चीज़ों का कैसे ध्यान रख पाएगा? क्योंकि अगर फिट शरीर नहीं होगा तो कोई काम आप लोग नहीं कर पाएंगे। आप लोग खुद देखिए, जब आप लोग बीमार होते हैं तो पढ़ने का मन करता है, पढ़ने का तो दूर किससे बात करने का मन नहीं करता है ढंग से, ठीक है ना, कुछ देखने का मन करता है, और तो छोड़ दो कुछ खाने पीने का मन आप लोगों का नहीं करेगा। ये सिस्टम ये सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके ऊपर यहाँ पर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। ग्लोबल लेवल पे अगर आप लोग जाएंगे यहाँ पर तो लगभग 170 लाख लोगों की जान गई। ये देखो जो मुझे थोड़ा सा हैरान कर गया, हमारी कंट्री में 60 लाख लोग जो है इस बीमारी से मर गए और हमारी अकेली कंट्री में 60 लाख मर गए और ऑल ओवर वर्ल्ड में ओनली बचे हुए 110 लाख हैं। इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा खराब है, ऐसी सिचुएशन आप लोग समझ सकते हैं। डायबिटीज़ हो गई, कैंसर हो गया, रेस्पिरेटरी जो सिंड्रोम यहाँ पर, ये सारी चीज़ें आप लोगों को सामने नजर आती हैं। तो हम लोग ये टारगेट रखे हुए हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के थ्रू कहीं ना कहीं इसको मिटाएं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो गोल थर्ड है वो आप लोगों से बात करता है इसी तरीके से बीमारी के बारे में, ताकि बीमारी को यहाँ पर मिटाया जा सके। तो उसमें बोला गया कि रिड्यूस करना है जो डेथ हो रही है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से, ताकि आने वाले टाइम में थोड़ी सी सिचुएशन जो है वो सुधर जाए यहाँ पर, ठीक है। वैसे मैंने कुछ ये बीमारी बताई आप लोगों को, नॉन कम्युनिकेबल क्यों बोला जाता है इनको, इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये बीमारी अगर मुझे लगी हुई है तो ये मेरे पास में ही रहेगी, ये आप लोगों के पास में नहीं पहुंचेगी। अगर मेरी आंखों पर चश्मा चढ़ा हुआ है और आप लोग मेरे से बातें कर रहे हैं, मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोगों की आंखों पे चश्मा नहीं जाने वाला है उतर कर कि आप लोगों का भी नंबर बढ़ गया, नहीं, ये मेरे पास में ही रहेगा। ये वरदान मुझे मिला है, ठीक है। <laughs> तो जिसको मिल गया ये वरदान उसी के पास में रहने वाला है, क्योंकि मैंने इस वरदान को अपने आप बुलाया अपने पास में। लैपटॉप के ऊपर इतने घंटे बैठे रहना, ठीक है, अब जाके सुधरा हूँ जब चश्मा चढ़ गया आंखों के ऊपर में। तो इसलिए कहते हैं कि मम्मी पापा आप लोग कुछ बोल रहे हैं ना यार, उनकी सुन लिया करो, क्योंकि वो अपने एक्सपीरियंस से बोल रहे हैं, उन्होंने कुछ प्रॉब्लम फेस करी है और वो चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं ये प्रॉब्लम, ये दिक्कतें फेस नहीं करें, इसलिए वो आप लोगों से इतने प्यार से बातें करते हैं। पर लेकिन आप होगी इग्नोर कर देते हो, अपनी दुनिया में रहते हो, ये गलत बात है, तो उससे थोड़ा समझा करो। तो ये चार तरीके की नॉर्मली होती हैं, cardiovascular disease, cancer, chronic respiratory और डायबिटीज़, जिसके बारे में मैंने अभी आप लोगों को बताया। बाकी और भी बहुत सारी हैं, जैसे डिप्रेशन वगैरह तो मैं काउंट ही नहीं कर रहा हूँ, जिसमें मैक्सिमम लोग आज के टाइम पड़े हुए हैं, जिनको यानी एक तरीके से एक खींच खींच कर निकालना पड़ता है कि बाहर भाई साहब डिप्रेशन में आ जाओ। छोटे छोटे बच्चे आज की डेट में कुछ कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट किया है, अभी पढ़ना स्टार्ट भी नहीं किया। एक बच्चे का मेल आया होता, <laughs> मेल नहीं शायद इंस्टाग्राम पे मैसेज था, ये कह रहा है कि आज की डेट में सर मैं डिप्रेशन में पहुंच गया हूँ। मैंने कहा एज कितनी है, कह रहा है सर जस्ट अभी मैंने जो ट्वेल्थ पास करी है और मैं UPSC की तैयारी के बारे में सोच रहा हूँ, पर लेकिन डिप्रेशन में चला गया। <laughs> मैंने कहा करने से पहले ही चले गए भाई, अभी तो स्टार्ट होगा तो क्या हाल होने वाला है तुम्हारा। <laughs> अभी तो तुमको पता ही नहीं है कितनी सारी एनसीईआरटी है, कितनी सारी स्टैंडर्ड बुक्स हैं, कितने सारे आप लोगों को आर्टिकल्स देखने मिलेंगे, किस तरीके से एक पैटर्न में आना पड़ेगा। अभी तो डिप्रेशन स्टार्ट हुआ है, इसका मतलब तुम अभी से चले गए तो उस टाइम पे तो तुम डूब जाओगे। तो इसलिए सिस्टमेटिक वे में अपनी ज़िंदगी को समझो। देखो डिप्रेशन में कब होता है इंसान? डिप्रेशन में तब होता है जब वो किसी प्रॉब्लम में फंसा हुआ है और उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन उसको नहीं मिल रहा है। This is the reason. Normally आप लोग एक पर्टिकुलर टाइम टेबल फॉलो करना चाह रहे हो, आप लोग टाइम टेबल फॉलो नहीं कर रहे हो, डेली इरिटेट हो रहे हो, तो आप लोगों के अंदर जो है गुस्सा आने लगेगा आप लोगों को, यार ये हो क्यों नहीं रहा है। तो आप लोगों को क्या सोचना है, गुस्से के बारे में नहीं सोचना है, आप लोगों को ये सोचना है कि इसका रीजन क्या है, ये हो क्यों नहीं रहा है। तो इसका मतलब ये कि कहीं और आप लोग ज़्यादा टाइम खराब कर रहे हैं, जहां पर आप लोग ज़्यादा टाइम खराब कर रहे हैं वो टाइम कौन सा है। इसीलिए मैंने टेलीग्राम पर आप लोगों को याद होगा एक सीट शेयर की थी, फिर से टाइम लगेगा फिर से शेयर कर दूंगा। उसमें चौबीस घंटे आप लोगों के सामने रहते हैं, या फिर ए फोर साइज की सीट पर आप लोग खुद भी लिख सकते हैं। चौबीस घंटे में कुछ सात दिन बैठकर, सात दिन क्या तीन दिन में आप लोगों के चक्षु खुल जाएंगे। वैसे <laughs> सात दिन कर लो तो और ज़्यादा अच्छे से खुल जाएंगे। ये देखो बैठ के कि कहाँ कहाँ आप लोग कितना टाइम जो है वो वेस्ट कर रहे हो, यानी कहाँ कहाँ कितना टाइम जो है वो आप लोग बर्बाद कर रहे हो, वो आप लोगों को पता चल जाएगा। घंटे भरते रहना उसमें, इस घंटे में ये किया, उस घंटे में ये किया, इस घंटे में ये, टोटल मिलाकर आप लोग जब देखोगे ना and at the end of the day आखिरी में आकर, तो टोटल मिलाकर आप लोग ना वो नहीं कहते कि एक तरीके से दाने चुगते हुए फिरोगे, जिसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा यार इन घंटों में हम लोग पढ़े हैं, कहीं से तीन मिनट निकलेगी, कहीं से चार मिनट निकलेगी, आप लोग ये पढ़ाई की, ठीक है। तब जाकर आप लोग देखोगे आज तो पूरे घंटे में दो ही घंटे, पूरे मतलब पूरे दिन में दो ही घंटे पढ़े, चौबीस घंटे में से दो ही घंटे पढ़े, हमको तो लग रहा था हम लोगों ने बहुत पढ़ लिया, बीच में दबाकर मोबाइल चला रहे थे। तो ये आप लोगों को दिखने को मिलेगा। डिप्रेशन का मेन रीजन ये कि अपने टाइम को मैनेज नहीं करना। देखिए टाइम इतना ही रहेगा आप लोगों के पास में, इतना ही रहने वाला है, हर एक इंसान के पास में चौबीस घंटे हैं, पर लेकिन आप लोग अपने आप को मैनेज कर पा रहे हैं उस टाइम के हिसाब से। ऐसा तो नहीं मेरे पास में पच्चीस घंटे हैं, या मोदी जी के पास में तीस घंटे हैं, या उसके इलोन मस्क के पास में पचास घंटे हैं, सबके पास में चौबीस घंटे होते हैं ना। एक इंसान जो है वो शानदार काम कर रहे, कर नहीं रहा है, रीजन क्या है, वो अपने टाइम के हिसाब से अपने आप को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। टाइम को मैनेज नहीं कर सकते, चौबीस घंटे रहने वाले हैं, पर अपने आप को मैनेज कर सकते हैं कि आज चौबीस घंटे में से कितने घंटे निचोड़ कर बाहर निकालने, तो वो चीज़ें आप लोगों को समझनी पड़ेगी। तो यहाँ से आप लोगों का जो डिप्रेशन है वो दूर होना स्टार्ट हो जाएगा, बड़ी आसानी से आप लोगों की जो चीज़ें हैं वो सुधरना स्टार्ट हो जाएंगी। एक काम और कर लो, एटलीस्ट थर्टी मिनट जो है अपनी लाइफ में एक्सरसाइज के रखो, और वो ऐसे होने चाहिए कि बॉडी में से पसीना निकल जाए। ये दो काम कर लोगे ना, आधे से ज़्यादा चीज़ें आप लोगों की सुधर जाएंगी। पर लेकिन इंसान जो है एक बड़ा सा पेड़ बना लेता है बीमारियों का, और फिर उस पेड़ की जो है वो जड़ें गलना स्टार्ट हो जाती हैं, और फिर क्या होता है, बर्बाद हो जाता है। जैसे कि अनहेल्दी ईटिंग, कुछ भी मिला खा लिया उठाकर, बीमारी क्या मुझे लगेंगी। इसी के साथ में अल्कोहल, ये शराब एक ऐसी चीज़ है, इंसान जो है कई बार आदत में पीने लगता है इसको। अभी एक बच्चे के द्वारा बोला गया कि सर आपकी वजह से सिगरेट छोड़ गई, मेरी वजह से नहीं यार, मेरी वजह से तो इतने सारे लोग वीडियो सुन रहे हैं, किस किस ने सिगरेट छोड़ दी, आप हैं, आपने एफर्ट डाला है इसलिए सिगरेट छोड़ी है। एक बच्चा कह रहा है कि सर अब जो है आंसर राइटिंग में मजा आने लगा है, आपने आंसर राइटिंग करना सिखा दिया। मैंने कुछ नहीं सिखाया यार, मैं एक ओनली मीडियम हूँ, एक छोटा सा मीडियम।
काम करने वाले आप ही हैं। मैंने बोला सुबह छह बजे उठ जाओ, कितने बच्चे सुबह छह बजे उठ रहे हैं? जब मैंने पोल कराया था पंद्रह हजार लोगों से भी ज़्यादा लोगों ने बोला था सुबह छह बजे उठेंगे, पर लेकिन अब उठ कितने रहे हैं? मुझे लग रहा है कि सात आठ हज़ार उठ रहे हैं लगभग, ठीक है। तो आप लोग खुद सोचें यहाँ पर, अगर यहाँ पर आप लोग खुद कमिटमेंट कर कर उसको फॉलो नहीं कर पा रहे हो, आप लोग फिजिकल एक्टिविटी कर ही नहीं कर पा रहे हो, मैं कह रहा हूँ आप लोगों को पांच बजे उठ जाओ, पांच से छह तक अपनी एक्सरसाइज करो और फिर बैठकर जो है तुरंत अपना लेक्चर देख लो। आप लोग तबैको का यूज इतने सारे लोग कर रहे हैं जिसकी कुछ हद ही नहीं है। आज के में तबैको यूज करने की जरूरत ही नहीं है भाई साहब, पोल्यूशन इतना है मार्केट में, आप लोगों को <laughs> बीड़ी सिगरेट पीने की जरूरत नहीं है। वैसे देखा जाए तो हर एक इंसान के अंदर धुआं मिल जाएगा आप लोगों को, उस पर ऊपर से आप लोग तबैको पी रहे हो, तो ये ऐसी चीजें क्रिएट कर देती हैं जिसकी कुछ हद नहीं है। आप लोग बोलोगे सर इससे अच्छा फिर साधु संत बन जाएं, तो किसी भी चीज़ की ना आदत गंदी होती है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि किसी को अगर मान लीजिए शराब पीनी है तो ओकेजनली पी लो यार, किसी मतलब किसी किसी का शादी हो गई, किसी का जन्मदिन, या फिर किसी का कोई किसी का कोई अच्छा मोमेंट है वहां पर पी लो, बर्थडे पी लो अपना बैठ के, अगर आप लोगों को लग रहा है पीनी है। अगर रेगुलरली आप लोग पी रहे हो तो फिर आप लोग जो है उस चीज़ के एडिक्टेड हो चुके हो, और एडिक्शन किसी भी चीज़ की लत जो होती है वो खराब होती है, क्योंकि वो लत जो होती है वो इंसान को फिर बर्बाद करती है। तो ये आप लोगों को देखना है कि उसके साथ में डील कैसे करना है। तो ये चाहे बीड़ी सिगरेट हो, एक पी लिया ठीक है, मतलब, मतलब एक तरीके से कई सारे ऐसे हैं कि दिन में एक पी ले उससे भी काम चल जाता है। स्मोकर बने हुए चैनी स्मोकर भाई साहब, तो कैसे काम चलेगा? गवर्नमेंट तो इनिशिएटिव लाती रहती है दुनिया भर के इनिशिएटिव, जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बताऊं, गवर्नमेंट ने दुनिया भर के इनिशिएटिव स्टार्ट कर रखे हैं। National programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke. तो इसके लिए अलग से प्रोग्राम है जिसको बोलते हैं N P C D C S. मतलब क्या है इसका मतलब है कि national programme for prevention and control of cancer, ठीक है। और यहाँ पर डायबिटीज, कार्डियोवास्कुलर डिजीज और स्ट्रोक। तो ये गवर्नमेंट ने तो प्रोग्राम लॉन्च कर दिया। कितने सारे लोग जो हैं इससे सीखकर चीजों को आगे लेकर चल रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे हेल्थ सेंटर यहाँ पर बना दिए। अफोर्डेबल मेडिसिन एंड रिहेबिलिटेशन जो यहाँ पर इम्प्लांट फॉर द ट्रीटमेंट अमृत करके लॉन्च कर दी यहाँ पर। प्रधानमंत्री मातृत्व जो प्रधानमंत्री स्वास्थ्य जो सुरक्षा योजना स्टार्ट कर दी, ठीक है। जन औषधि स्टार्ट कर दी यहाँ पर। ये सारी चीजें गवर्नमेंट करती रहेगी, पर लेकिन क्या रियलिटी में गवर्नमेंट का किया हुआ काम जो है वो आप लोगों के लिए काफी हो जा रहा है? ग्लोबल लेवल पर भी काम चल रहे हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तीसरा गोल हेल्थ के बारे में बात करते हैं। भाई साहब हेल्थ सुधार लो, कितने सारे लोग अपनी हेल्थ सुधार रहे हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से इंस्पायर होकर। वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के बारे में बात करें, उसने भी यहां पर बोला प्रिवेंशन एंड कंट्रोल करना है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज को। 2013 से लेके 20 तक का काम ही नहीं चला, फिर और 10 साल बढ़ा दिया कि सुधरेंगे नहीं भाई साहब, अभी लगकर काम करना पड़ेगा, ये तो ढेठ हो चुके हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो इंसान जो है इतने सारे मर रहे हैं, जो डेटा मैंने आप लोगों को बताया। तो कोविड नाइन्टीन तो यार एक बीच में ठीक है, एक आ गया, वैसे तो चीजें चली रही हैं, तो कोविड नाइन्टीन भी आकर चला गया उसमें। तो इंसानों को अपनी हेल्थ जो है वो सुधारनी पड़ेगी। और सबसे बड़ा रीजन पता है इसमें क्या है? <laughs> Unhealthy eating point number one, और दूसरा है अपनी जिंदगी में फिजिकल एक्सरसाइज को नहीं रखना। ये दो इतनी चीजें जिसकी कुछ हद नहीं है। अल्कोहल हर एक इंसान नहीं पीता है, अल्कोहल बहुत कम लोग पीते हैं, जो पीते हैं उनकी हेल्थ आप लोग खराब देखने को मिलेगी तबाको पर, लेकिन ये फिजिकल एक्टिविटी नहीं करना और अनहेल्दी ईटिंग ये मैक्सिमम लोगों में आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो मैं तो आप लोगों को बता रहा हूं, अगर डॉक्टर बनना है आने वाले टाइम में तो भाई साहब डॉक्टर बन जाइए, करियर जो है बड़ा शानदार रहने वाला है। जिस तरीके की प्रवृत्ति इंसानों की चल रही है ना, मतलब डॉक्टर का करियर जो है मुझे एक ल्यूक्रेटिव करियर लग रहा है आने वाले टाइम में, कि वो इंसान जो है बहुत ही अच्छे से अपनी जिंदगी इंजॉय करेगा। और क्योंकि क्योंकि हमारी आदतें खराब हैं। जो आदतें वाला नेचर होता है ना, जो आदतें जो एक तरीके से ऐसी चीज़ होती है, नेचर होता है हमारा, उसके ऊपर काम करने की बात आती है तो इंसान अक्सर हार जाता है उसके सामने। खुद अपने आप को देख लो, डेली मन करता है कि एक्सरसाइज करें, पर लेकिन एक आध दिन बीच में, दो तीन दिन बीच में, नहीं यार आज नहीं करते हैं, तो ये आदत ही तो है। अगर आदतों के साथ में लड़ना सीख गए तो जिंदगी जो है वो ऐसे सुधर जाएगी कि आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, क्वेश्चन है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो आप लोग यहाँ पर। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में जेनेटिक, साइकोलॉजिकल, जो जो एक सॉरी फिजिकल आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसको जिसको फिजियोलॉजिकल बोलते हो, इन्वायरमेंटल और बिहेवियरल फैक्टर। तो ये सारे बोला जा रहा है कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जो है, तो which of the following result, result कौन कौन से यहाँ पर अगर बात की जाए तो, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ए में बोला गया वन टू थ्री, बी में बोला गया टू थ्री फोर, सी में बोला गया वन थ्री फोर, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. तो आप लोगों को नॉर्मली देखिए तो ये सारे फैक्टर आप लोगों को नजर आएंगे। लॉन्ग ड्यूरेशन तक जब आप लोगों की ये बीमारी चलती रहती है तो साइकोलॉजिकल भी, इसी के साथ में आप लोगों की शरीर के ऊपर भी, ठीक है, तो यहाँ पर जो फिजियोलॉजी होती है या फिर इन्वायरमेंटल और बिहेवियर फैक्टर भी आप लोगों को यहाँ पर, इवन जेनेटिक भी आप लोगों को यहाँ पर चेंज होते हुए नजर आएंगे। इस तरीके से टेंशन जो होती है ना, वो ये माना जाता है कि स्पर्म काउंट भी इंसान के कम कर देती है अगर वो ज़्यादा टेंशन में रहता है। इससे आप लोग लगाइए कितना ज़्यादा खतरनाक है। प्रेगनेंसी कंसीव करने में जो वुमेन्स होती हैं उनको प्रॉब्लम होने लगती है अगर वो टेंशन में रहती है, अल्कोहल का या फिर ऐसी किसी चीज़ का सेवन कर रही है। तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी ज़्यादा खतरनाक चीज़ें हैं ये। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि डिफेंस के फील्ड में आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। NDA CDS की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी के अंदर भी आप लोगों ने सीपीओ का पेपर भी होता है या फिर कोई भी ऐसा पेपर होता है जिसमें डिफेंस के बारे में बातें की जाती है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के लिए है, बात की जा रही है। और हाँ, जो एसएसबी देने जा रहे हैं ना, वो इस तरीके की चीज़ों को तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। ये इस तरह का डेटा आप लोगों के पास में होना चाहिए। डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा 1700 करोड़ रुपए का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर दिया जा रहा है ब्रह्मोस मिसाइल, जो कि नेवी का वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा। नेवल वर्जन के ऊपर यहाँ पर काम किया जा रहा है। तो हम लोग आत्मनिर्भर तो बन ही रहे हैं, दूसरों को भी आत्मनिर्भर बना रहे हैं। मतलब अभी यहाँ पर फिलीपीन जो है, चाइना बार बार आकर बदतमीजी काटता था यहाँ पर साउथ चाइना सी के अंदर में, ठीक है। तो इंडिया ने बोला टेंशन मतलब भाई तुमको आत्मनिर्भर बनाते हैं, मतलब ये लो हमारी ब्रह्मोस मिसाइल आए तो ठोक दियो अब की बार बिना सोचे समझे, ठीक है, निशाना नहीं चूकेगा इस बात की गारंटी है।
तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि हम लोग अपने डिफेंस को आत्मनिर्भर बनाना चाहते हैं, तो ये जो भी चीज़ें हैं हमारे देश के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसी के चलते हम लोग चाह रहे हैं कि बाहर से जो सामान खरीद कर लेकर आते थे इंडिजिनसली अपना बनाएं और बनाएं, खुद भी खाएं और दूसरों को भी खिलाएं। तो ये चीज़ें हैं। तो अभी रिसेंटली हमारी कंट्री में जो इसके ऊपर काम करना स्टार्ट किया गया ताकि हर वर्जन हमारे पास में ब्रह्मोस मिसाइल का देखने को मिले। तो यहाँ पर ये आप लोगों को नेवल वर्जन रहेगा जिसके ऊपर अभी हमारा काम स्टार्ट हो चुका है। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों को चाहिए वो इस स्लाइड के अंदर में है। तो ये स्लाइड जो है इसके ऊपर आप लोग कई स्टार लगा सकते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर बोला गया कि ज्वाइंट वेंचर है, पुतिन और मोदी जी के द्वारा मिलकर बनाई गई। ऐसा नहीं है पुतिन और मोदी जी के द्वारा मिलकर बनाई गई, मतलब इंडिया और रशिया के द्वारा यहाँ पर मिलकर बनाई गई। और दो काफी इंपॉर्टेंट रिवर हैं, हमारी ब्रह्मपुत्रा और रशिया की है मॉस्को। इसी के नाम पर ब्रह्मोस इसका नाम रखा गया है। इसमें आप लोगों को ये क्वेश्चन बना अभी recently, two stage solid first stage और लिक्विड सेकंड स्टेज आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये मिड जो एक पर्टिकुलर ग्रुप है इसके मेंबर भी हैं हम लोग, जिसको बोलते हैं एम टी सी आर, इसको बोलते हैं basically missile technology control regime. ये एक ऐसा ग्रुप है, अगर आप लोग इसका पार्ट बन जाते हैं तो अपनी मिसाइल की रेंज अगर आप लोग बढ़ाना चाहते हैं तो आप लोगों को आज़ादी रहती है। इसका मतलब है कि आप रेस्पॉन्सिबल हो। तो ब्रह्मोस की जो रेंज है वो साढ़े चार सौ से बढ़ाकर अभी यहाँ पर 600 किलोमीटर करने की बात की जा रही है, ठीक है। तो इसके चलते आप लोगों को देखने को मिलेगा शानदार तरीके से हम लोग इसको यूटिलाइज कर पाएंगे। सुखोई जो थर्टी एम की आई है यहाँ पर, उसके ऊपर यहाँ पर आराम से यूज किया जा सकता है। तो हमारे पास में लैंड, एयर और सी के जो वर्जन है, ताकि डे और नाइट की एक्यूरेसी के साथ में फायर एंड फॉरगेट, एक बार छोड़ दो भाई साहब, वहीं पर जाकर सही जगह पर जाकर जो है एक तरीके से अपना काम करेगी, ठीक है। तो काफी फास्टेस्ट ये क्रूज मिसाइल आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक शब्द आगे यहाँ पर क्रूज, इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। नॉर्मली आप लोग इसे कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि ये क्या होता है, तो बेसिक चीजें आप लोगों को यहाँ पर पता होनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल आप लोगों को देखने को मिलेगी और यहाँ पर आप लोग देखते हैं क्रूज मिसाइल, ठीक है। बैलिस्टिक मिसाइल भी होती है, जैसे उसको लॉन्च किया जाता है तो वो ऊपर जाती है आउटर स्पे-, आउटर स्पेस में, यानी कि इन्वायरमेंट से बाहर जाती है। और अगर यहाँ पर टारगेट पर हिट करना है तो यहाँ पर आकर ये हिट कर देंगी, ठीक है। ये होती है बैलिस्टिक मिसाइल। एक बैलिस्टिक यानी कि एक ट्रेस, एक ट्रे-, एक, एक ट्रैक फॉलो करती है यहाँ पर ये। क्रूज मिसाइल क्या रहती है, ये बेसिकली इन्वायरमेंट के अंदर ही रह के चीरती हुई जाती है और यहाँ पर टारगेट को हिट करती है। तो ये पैटर्न आप लोगों को इनके अंदर देखने को मिलेगा। पैटर्न क्या बेसिकली ये डिफरेंस है यहाँ पर, जो कि आप लोगों के सामने यहाँ पर कई बार यहाँ से भी क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं। हमारे पास में अगर कोई पूछे कैसी कैसी मिसाइल है तो एक सिस्टम का नाम जरूर याद रखेगा और एपीजे अब्दुल कलाम सर जी का नाम आप लोगों को तुरंत याद आना, आ जाना चाहिए जब भी सिस्टम के बारे में बात करें। ए जी एम डी पी क्या है ये, इसको बोलते हैं integrated guided missile development programme. Question पता नहीं कितनी बार यहां से बन चुके हैं। पूछा जाता है किसके द्वारा यहां पर ये प्रोग्राम बेसिकली ये स्टार्ट किया गया था, किसका ब्रेन चाइल्ड है, यानी किसके दिमाग में से ये चीजें निकल कर आई।
तो एपीजे अब्दुल कलाम सर जी के दिमाग में से चीज़ें निकल कर आई, तो याद रखिएगा उनके द्वारा ये इनिशिएट किया गया ताकि हम लोग अपने देश को मिसाइल एक तरीके से युक्त भारत बना सकें, किसी के ऊपर डिपेंडेंसी न रहे। अभी आप लोगों को पता है एस जयशंकर साहब जी का इंटरव्यू चल रहा था, उन्होंने बोला कि अगर हमारे पास में न्यूक्लियर वेपन होता 1962 से पहले तो चाइना की जो हार थी वो हमको नहीं झेलनी पड़ती। तो ये हमारी दुर्दशा जो हुई है, बहुत सारे रीजन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। दूसरा जो हमारा पार्टीशन हुआ है वो काफी खतरनाक था हमारे लिए, जिसकी वजह से हमारी कंट्री में बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा। एक तो दो देश निकल गए हमारे देश में से, दूसरा बहुत सारा ट्रेड भी जो है वो हमारा साइड में हो गया। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि हम लोगों ने पास्ट में गलतियां की हैं, इनको अगर सुधारा जाए तो आने वाले टाइम में हम लोग काफी स्ट्रोंग हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सोचो एपीजे अब्दुल कलाम सर पहले ही अगर यहाँ पर ये काम कर देते या फिर कोई ऐसा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी होता तो यहाँ पर आज की डेट में हमारे पास में जो पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश, नाग, ये सारे सिस्टम जो हमारे पास में हैं, ये सारे अगर पहले होते तो कितना मजा आता। तो यहाँ पर इसको फॉर्मली अप्रूवल मिला था 1983 में, तो यहाँ पर एक तरीके से 1983 में तो इसको अप्रूवल मिला था और फिर उसके बाद में जाकर चीजें हुई और उन्नीस सौ बासठ में जो थी वो चाइना के साथ में लड़ाई हो चुकी थी। तो पांच मिसाइल सिस्टम है आज के डेट में, जो सबसे ताकतवर है वो है अग्नि। अग्नि 5 जो है वो 5000 किलोमीटर तक वार करने वाली, यानी कि कॉन्टिनेंट से कॉन्टिनेंट तक वार करने वाली मिसाइल है आज के डेट में हमारे पास में, जो कि लोगों को सोचने के लिए मजबूर करती है कि देश के सामने नजर उठाने से पहले सोच लेना, वरना नजरें जो हैं वो एक तरीके से झुका दी जाएंगी, ठीक है। ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो ये सारी चीजें अभी यहाँ पर और काम चल रहा है, आने वाले टाइम पर इसकी और जो है अगर हम लोग इंप्रूव करेंगे चीजें तो काफी कुछ चीजें आने वाले टाइम में और आप लोगों को देखने को मिलेगी कि 6000 तक भी हम लोग रेंज बढ़ाने की यहाँ पर सोच रहे हैं। तो पृथ्वी, आकाश, नाग, त्रिशूल, अग्नि, ये सारी जो आप लोगों के सामने याद रखिएगा, इनके सारी स्पेसिफिकेशन आप लोगों के सामने दे दी है कि short range surface to surface, यानी कि धरती से धरती पर मार करने वाली मिसाइल है। अग्नि के बारे में अगर बात करते हैं तो सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। त्रिशूल के बारे में बात करें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा सरफेस टू एयर, धरती पे से ऊपर किसी को उड़ाना हो, ठीक है, हवाई जहाज जा रहा है किसी का ठोक दिया, ठीक है, ये मिल्खा सिंह ठोकेगा, मिल्खा सिंह ने बोला ठोकेगा ये तो यहीं आगे निकल गया, ठीक है। सरफेस टू एयर मिसाइल आकाश, और नाग जो है वो एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है। एक तरीके छोड़ो और भूल जाओ, ये भाई साहब फोड़ के आएगी सामने वाले को। तो ये कई सारे हैं, जैसे पृथ्वी के वर्जन आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, अग्नि के भी वर्जन आप लोगों के सामने हैं, ठीक है। 5000 किलोमीटर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। आगे और भी यहाँ पर बहुत सारी चीजें करने की कोशिश की जा रही है हमारे देश में। सूर्य जो है ये अंडर डेवलपमेंट है, ये 10,000 किलोमीटर की रेंज रहेगी। ये अग्नि जो है ये 6000 किलोमीटर की रेंज आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो अभी हम लोग अग्रसर हैं। देखिए ये कहते हैं ना कि परिवार में एक इंसान जो है वो सक्सेस हो जाए, मान लीजिए आप लोगों ने IAS निकाल दिया, आगे आप लोगों की पीढ़ी में से सक्सेसफुल लोगों की निकलने की लाइन लग जाएगी, क्योंकि पहला इंसान जो रास्ता बनाता है ना वो सबसे ज़्यादा टफ होता है, क्योंकि उसे अपना रास्ता खुद बनाना पड़ता है। तो इसी तरीके से बाद में क्या करते हैं, बाद में तो फॉलो करते हुए लोग आ जाते हैं आराम से। तो आप लोग समझ सकते हैं अगर आप लोगों ने सही से कोई ऐसी चीज़ें कर ली जिंदगी में तो आगे तक आप लोगों का नाम जो है आप लोगों के घर वाले हमेशा अप्रिशिएट करेंगे, हमारे पापा बाबा दादा ये ऐसा कुछ करके चले गए। तो ऐसे यहाँ पर अभी एपीजे अब्दुल कलाम सर जो है ये सिस्टम क्रिएट करके चले गए, इसलिए मिसाइल मैन जो है अब उनके नाम के सामने लग गया। तो आने वाले टाइम में कोई भी पढ़ेगा तो ये बोलेगा कि यार वो इंसान थे जिन्होंने एक तरीके से आप लोगों ने सुना होगा ना कि अपनी शादी तक भूल गए। वो शादी तक भूल गए का मतलब मुझे मतलब सुनने में थोड़ा सा अटपटा लगता है। इसका मतलब ये था कि उनको लग रहा था कि शादी जो है वो एक तरीके से उनको जो अचीव करना चाहते हैं उसमें एक कहीं ना कहीं रुकावट देखने को मिलेगी, क्योंकि इंसान जब शादी में जाता है ना तो वहाँ पर बच्चे, घर गृहस्थी, दुनियादारी में इतना जुड़ जाता है, जो एक मेन फोकस से वो कहीं ना कहीं हट जाता है अगर सिस्टमेटिक वे में चीज़ें लेकर नहीं चले तो। ऐसा नहीं कि शादी करने वाले लोग कुछ अचीव नहीं करते, ठीक है, तो उसको गलत तरीके से मत लेना। मतलब ये कि मैनेज करना पड़ता है, बहुत सारे लोग उसको बस मैनेज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि कई सारे लोगों का आपस में थॉट विचार ही नहीं मिल पाता है, तो मैनेज कहाँ से करेंगे, तो आपस में लड़ने में ज़िंदगी चली जाती है। तो समझना पड़ेगा कि आप लोगों को चीज़ें कैसे लेकर चलनी है। तो जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ती हैं फिर एक टाइम ऐसा आता है कि यार अब तो छोड़ो, जो होना था हो गया, तो फिर वो सिचुएशन आती है और फिर सारी चीज़ें धरी की धरी रह जाती हैं, ठीक है। तो इसलिए कोशिश करो कि ज़िंदगी में अगर कुछ भी करना है तो पहले डिसाइड कर लो कि उसको किस तरीके से लेकर आप लोगों को चलना है। माइंड में जितनी क्लैरिटी उतनी अच्छी छलांग आप लोग लगाओगे, उतनी ही लंबे रेस के घोड़े बनोगे। 2014 में क्वेश्चन पूछा गया UPSC के द्वारा अग्नि 4 के बारे में। पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। पहले तो बोला गया कि सरफेस टू सरफेस वार करने वाली मिसाइल है, बिल्कुल सही है, अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया। दूसरा बोला कि ये फ्यूल की जाती है बाय लिक्विड प्रोपेलेंट ओनली। जहां शब्द ओनली लिखा जाए ना, समझ लो कि UPSC ना बहुत तगड़े वाला खेलने वाला है आप लोगों के साथ में, ठीक है। बोला गया कि डिलीवर कर सकती है 1 टन न्यूक्लियर वॉरहेड साढ़े सात हजार किलोमीटर। भाई 4 की बात कर रहे हैं, अभी छठी आएगी तो वो 6000 पे जाएगी, तो फालतू की बात बोल दी यहाँ पर बिल्कुल, ठीक है। तो अगर ये लास्ट वाली स्टेटमेंट भी आप लोगों को मेरी याद रह जाती है तो भी आप लोग जो है बोल दोगे कि ये पूछ रहा है करेक्ट आंसर और करेक्ट जो है ओनली 1 है। UPSC खेलता है आप लोगों के दिमाग के साथ में, अगर आप लोग खिलाड़ी अच्छे हैं तो आप लोग UPSC के साथ में खेल जाओगे। इसलिए कहते हैं खिलाड़ी अच्छा कौन बनता है, जिसके बेसिक क्लियर होते हैं, और बेसिक किसके क्लियर होते हैं, उस इंसान के जो कि एनसीईआरटी कवर करके जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि एनसीईआरटी हमेशा कवर करो, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा गया 2018 में मिसाइल से रिलेटेड। ये तब से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ जब से नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में दिक्कतें हुई थी। डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आकर चले गए, तब मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि डोनाल्ड ट्रंप जो है किस चीज के लिए फ्रस्ट्रेशन में है। तो थार्ड जिसको बोलते हैं टर्मिनल हाई एल्टीट्यूड डिफेंस, ये आप लोग याद रखिएगा। ये किसका सिस्टम था इसके बारे में आप लोगों को बताना है, इसराइल का, इंडिया का, अमेरिका का, या फिर साउथ कोरिया जापान, इनमें मतलब इनका किसी का कोलैबोरेशन में। ये किसका था? ये अमेरिका का सिस्टम था जिसने साउथ कोरिया में इसको ले जाकर रख रखा है कि कोई अगर मिसाइल वार करेगी तो हवा ही हवा में उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। रडार को पता चल गया मिसाइल आ रही है, थ्रेट आ रहा है भाई साहब, रडार ने तुरंत जो है सिस्टम बोल दिया यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया कि भाई साहब टारगेट आइडेंटिफाई करा जा चुका है। फिर यहाँ पर बोल दिया गया लॉन्चर को कि भाई साहब लॉन्च कर दे, और लॉन्चर ने जो है फोड़ दिया ले जाकर हवाई हवा में, धरती पर आने ही नहीं दिया। ये सिस्टम यहाँ पर क्रिएट किया गया था 1987 में, ठीक है। तो डिप्लॉय किया गया 2008 में। ये ऐसा सिस्टम है कि हवाई हवा में बेसिकली जमीन पर नुकसान नहीं होने देता है। इनका तो थर्ड है, आप लोगों को बताना है इसराइल का क्या है, वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था रिसेंटली अभी, उसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। यहाँ से आप लोगों के डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं। देखिए छोटे छोटे क्वेश्चन है भाई साहब, UPSC भी आप लोगों से तुरंत क्वेश्चन बना के पूछ लेती है। यही सिस्टम है जो कि हम लोग रशिया से खरीद रहे हैं, याद रखिएगा एस फोर हंड्रेड सिस्टम, ठीक है। रशिया से खरीद रहे हैं मतलब खरीद लिया है लगभग। ये सिस्टम है जिसकी डिलीवरी स्टार्ट हो चुकी है हमारे देश में। कल को चलकर चाइना से, पाकिस्तान से कोई भी हमारे ऊपर इस तरीके की हरकतें करते हैं तो हवाई हवा में हम लोग उसको उड़ा देंगे। इसराइल का है आयरन डोम, तो कल को मैच करने के लिए आ जाए इंडिया, रसिया या फिर यूएसए का, इसराइल का, तो आप लोगों को पता होना चाहिए यहाँ पर ये। तो इससे क्या रहेगा, आप लोगों को आसानी रहेगी चीज़ों को मैच करने में, कोई भी दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। तो इस तरीके से आप लोगों को तैयारी करनी है, ठीक है। एक और क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात की जा रही है पृथ्वी, त्रिशूल, नाग, आकाश, इनके सामने आप लोगों को मैच करना है कौन सा पेयर सही है, only one, only two, only three या फिर ऑल ऑफ द अबो। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, तो ये आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, इसको अटेम्प्ट करो और क्वेश्चन का आंसर देना। क्यों, अभी डिटेल में आप लोगों को पढ़ाया यार सारी चीजें, ठीक है। तो ये यहीं से ही निकल कर आ गया, फिर से वही चीजें मैं बड़बड़ाऊं आप लोगों के सामने बैठ के, कोई मतलब बनता नहीं है। तो सारी की सारी दे रखी है जो मैंने अभी बताई यहाँ पर सबके बारे में। और ये जरूर याद रखेगा, integrated guided missile development programme APJ Abdul Kalam sir के साथ में कनेक्ट करके इसको जरूर याद रखेगा। तो कोई कंफ्यूजन हो तो कंफ्यूजन दूर करके जाना है, और इस तरीके का जो डिस्कशन है, इस तरीके के जो आर्टिकल्स हैं, उनको कभी भी आप लोगों को छोड़ के नहीं जाना है, खासकर अगर आप लोग डिफेंस की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो कैसा लगा आर्टिकल, कोई डाउट है तो बताना और फीडबैक जरूर देकर जाना, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों की समझ में आए या फिर ऐसे ही ऑल क्लियर हो गया कि दिमाग में ही नहीं गया कुछ भी, <laughs> ठीक है, क्लियर हुआ या फिर ऑल क्लियर हो गया <laughs> तो मतलब समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो कैसा लगा जरूर बताया करो, और पीडीएफ टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लिया करो यार, कई सारे बच्चे पूछते रहते हैं तो उनको बता दिया करो कि यहाँ से जाकर डाउनलोड कर लेना है। अच्छा, एक चीज़ बात पूछना चाहूँगा यहाँ पर, एक बच्चे ने बोला कि सर मुझे इस चैनल के बारे में जो है मतलब यूट्यूब के थ्रू जो है मुझे रिकमेंडेशन आई और मैंने इसको देखना स्टार्ट किया और उस दिन से मैं इस चैनल को देख रहा हूँ। आप में से कितने ऐसे SLV फैमिली मेंबर हैं जिसको किसी ने सजेस्ट सजेस्ट किया है कि हाँ यार ये चैनल देख लेना, या फिर कितने ऐसे SLV फैमिली मेंबर हैं जो कि यहाँ पर यूट्यूब की रिकमेंडेशन पर आ गए कि तुक्का लग गया कि हाँ ऐसा भी कोई चैनल है <laughs> और देखना स्टार्ट कर दिया। ये दो तो आप लोग बता दोगे। आप लोग एक बात बताना, और जो मैं चाहता हूँ थोड़ा सा आप लोग सोचो इसके बारे में, आप लोगों ने कितने लोगों को रिकमेंड किया है कि ये चैनल देख लो, कि ये चैनल अच्छा है, आप लोग ये बताइएगा। मतलब आप लोगों ने किसी को रिकमेंड किया है, इसका मतलब ये कि अगर आप लोग खुद देख रहे हैं तो आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है, आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो आप लोग दूसरों को बताते हैं अच्छी चीज़ें, ताकि अच्छी चीज़ें लोगों तक पहुंचाई जा सके। इससे आपको ही फायदा रहेगा, सामने वाले को फायदा रहेगा। तो कितनों को आप लोगों ने आज तक बताया जरूर बताना, मैं भी तो देखूँ कि आप लोग कितने लोगों के साथ में जो है चैनल शेयर करते हैं। तो इसके बारे में देखता हूँ कौन कौन अपने बेसिकली एक्सपीरियंस भी शेयर करना, किसी को शेयर किया आप लोगों ने उसने देखा है नहीं देखा <laughs> तो वो भी मुझे जानना है, ठीक है, कैसे चटपटे एक्सपीरियंस आप लोग ही रहते हैं। बाकी फीडबैक देते रहना, ओके।
तो ये था पूरा आर्टिकल, पर आर्टिकल तो पढ़ा दिया, आर्टिकल पढ़ाकर काम खत्म नहीं हो जाता है। आप लोग ये बताओ कि अगर किसी के घर में आप लोग देखो आज के डेट में किस किस को बीमारियां हैं, कौन कौन सी बीमारियां हैं घर में, आप लोग उसको चेक करो और आप लोग उसमें क्या रोल प्ले कर सकते हो कि आप लोग इन बीमारी को अपने घर के किसी मेंबर के शरीर में से कम करो, या फिर अपने शरीर में। सबसे पहले तो आप लोग अपने शरीर में से कम करनी है। तो आप में से कितने ऐसे ऐसे फैमिली मेंबर हैं जो कि डेली एक्सरसाइज करते हैं, ये बताइए पहले। एक्सरसाइज कोशिश करो डेली करो यार, कोशिश क्या करो, कोशिश करने से चीज़ें जो हैं एक तरीके से कोशिश कोशिश में रह जाती हैं। एक कमिटमेंट करो कि करना है, एक डिसिप्लिन में लेकर आओ कि हाँ करना है, वो वाली चीज़ जब होगी तब मजा आएगा जिंदगी जीने में। वरना यार वो तो वही बात होगी, आंसर राइटिंग करना है, कोशिश करते हैं करने की। कोशिश क्या होती है यार, ये क्या तरीका होता है? जब खाना खाते हो तो कोशिश करते हो क्या खाने की, बोलते हो तुरंत खाना खाओ और तुरंत खा जाते हो, ठीक है। कपड़े पहनने की कोशिश करता हूँ, ऐसा होता है कि कपड़े पहनने की कोशिश कर रहे हो? ऐसा तो कभी नहीं होता, ठीक है। मोबाइल वहां पे रखा है, उसको उठाकर यूज करने की कोशिश करता हूं कि मैं यूज कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। कर नहीं पाओगे मोबाइल यूज, अरे पता भी नहीं चलेगा, घंटों यूज कर लोगे भाई। तो आप लोगों को कोशिश नहीं करनी है, ट्राई करना है। रियलिटी में आप लोगों को मतलब ट्राई मतलब एक तरीके से करना है उसको, ट्राई कर से नहीं करनी है, ट्राई करना है मतलब करना है उसको, ठीक है। आप लोगों को रेगुलर एक्सरसाइज करनी है और टाइम पर उठना है और टाइम पर सोना है। येस या फिर नो? हाउस द जोश? संडे को फंडे बनाते हुए स्टडी डे इसलिए बनाता हूं ताकि आप लोग जो है जोश से भरे रहें और सही तरीके से अपने टाइम को यूटिलाइज करें, ठीक है। फीडबैक जरूर दिया करो, लेक्चर कैसा लगता है, अच्छा या बुरा जैसा भी लगता है बताया करो यार, दिल पे नहीं लूंगा अगर बुरा लगेगा तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। डिसलाइक का भी ऑप्शन है, आप लोग डिसलाइक करोगे तो मुझे पता चलेगा, हालांकि यूट्यूब ने उसको हटा दिया, पब्लिकली नहीं दिखता है, पर लेकिन क्रिएटर को पता चलता है जो कि लेक्चर बनाता है, ठीक है, कि कितने लोग डिसलाइक कर रहे हैं। तो पसंद नहीं आते तो डिसलाइक भी किया करो यार, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, तभी तो और चीज़ें इंप्रूव होंगी अगर चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं आप लोगों को, ठीक है। तो डिसलाइक किया करो जरूर अगर पसंद नहीं आ रहा है, अगर पसंद आ रहा है तो लाइक कर दिया करो, ठीक है। तो ये था पूरा लेक्चर। आर्टिकल जो है बेसिकली आप लोग यहाँ पर ये हो गया इसका, ये क्वेश्चन है, इसको आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, अगर डाउट होगा तो उसको दूर कर कर आप लोगों को बढ़ना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें फिर माइंड में रह जाती हैं और दिक्कत क्रिएट करती हैं, ठीक है। इस वाली न्यूज़ से पहले स्टार्ट करते हैं और ये बात की जा रही है यहाँ पर नैनो प्लास्टिक के बारे में। माइक्रो प्लास्टिक के बारे में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, आप लोगों को याद होगा एक आर्टिकल में जिसमें मैंने माइक्रो प्लास्टिक के बारे में पढ़ाया था। माइक्रो से भी नीचे चले गए, अब यहाँ पर नैनो की बात की जा रही है। बात करें मेगा प्लास्टिक, इसी के साथ में आप लोग यहाँ पर देखते हैं मैक्रो, ठीक है, मीजो, फिर माइक्रो और फिर नैनो। तो नैनो प्लास्टिक के बारे में बात की जा रही है, इतने महीन कण कि जिनको आप लोग ढंग से आंखों से भी ना देख पाओ, ऐसी प्लास्टिक आप लोगों को कई बार यहाँ पर देखने को मिलती है, तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। माइक्रो प्लास्टिक यानी कि लेस देन फाइव जो आप लोगों को मिलीमीटर देखने को मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर ये मैक्रो हो गया, माइक्रो ये फाइव से जीरो पॉइंट वन, और इसी के साथ में अगर बात करें ये माइक्रोमीटर, यहाँ पर नैनो में जीरो पॉइंट वन से नीचे माइक्रोमीटर की बात आप लोग कर सकते हैं, यानी कि जिस कण को आप लोग आंखों से भी प्रॉपर वे में नहीं देख पाए वो काफी लार्ज स्केल पर आज की डेट में हमारे खाने पीने रहन सहन में हर जगह आप लोगों को देखने को मिलता है। तो उसके ऊपर काम करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके बारे में क्या बोला गया, अभी रिसेंटली जो रिसर्चर हैं उनके द्वारा कि नैनो प्लास्टिक को कैसे हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर ये नैनो प्लास्टिक है और कैसे उसको बाहर निकाल सकते हैं, उसके ऊपर यहाँ पर काम किया जा रहा है ताकि हम लोग उसको आइडेंटिफाई कर सकें। आज की डेट में आप लोगों को काफ़ी लार्ज स्केल पर जो प्लास्टिक की चीज़ें आप लोग यूज़ करते हैं अपने आसपास में, अगर आप लोग देखोगे तो कई बार आप लोगों ने देखा होगा प्लास्टिक की पानी की बोतल आप लोग यूज़ करते हो, कई बार कप जो है वो प्लास्टिक के यूज़ कर रहे हो, कुछ खाने के लिए चम्मच प्लास्टिक की यूज़ कर रहे हो, लिखने के लिए पेंसिल प्लास्टिक की आप लोग यूज़ कर रहे हो, आप लोग पॉलीथीन वगैरह आप लोग कई बार आप लोगों ने देखा होगा यूज़ करते हुए नजर आते हैं। नहाने के लिए बाल्टी और जो मग होता है वो आप लोगों को प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। प्यूरेट वाटर प्योरीफायर जो भी है वो सब आप लोगों को प्लास्टिक के नजर आते हैं। फ्रिज खोलते हो बंद करते हो उसका हैंडल जो होता है आप लोग कई बार प्लास्टिक का देखने को मिलता है। आप लोग चाय छानते हो उसकी छलनी जो होती है वो आप लोगों को प्लास्टिक की देखने को मिलती है, हालांकि स्टील की भी आती है पर लेकिन प्लास्टिक की भी कई बार यूज़ करते हैं। तो कोशिश करो अगर आप लोग बाहर रहते हो, खाना पैक करवा के लेके आते हो तो आप लोग प्लास्टिक उसमें देखने को मिलेगा, उसमें प्लास्टिक की पॉलीथीन में या फिर कैसे पैक होके आता है। प्लास्टिक जिंदगी में घुस चुकी है, इस तरीके से घुस चुकी है कि उसको निकालना जो है वो असंभव आप लोगों को देखने को मिलेगा। पर लेकिन एटलीस्ट हम इतना कर सकते हैं कि जो प्लास्टिक है इस प्लास्टिक को हम लोग एटलीस्ट इतना तो कर ही सकते हैं ना कि यूज़ करना थोड़ा कम कर दें जहाँ जहाँ पर हो सके। जैसे कि आप लोग पानी पीते हो तो बोतल जो है प्लास्टिक की जगह अगर स्टील की ले लो और स्टील की जगह अगर कॉपर की ले लो तो कितना बढ़िया रहेगा। तो कॉपर की बोतल जो है बहुत ही अच्छी रहती है। आप लोगों को बता दूं जो तांबा होता है अगर शाम को आप लोग उसमें पानी रखकर पीते हो सुबह, पेट भी अच्छा रहेगा आप लोगों का, आंखों के लिए भी काफ़ी अच्छा है। मैं फिलहाल के टाइम पर प्लास्टिक जो है खासकर जो बोतल वगैरह है उसको अपनी ज़िंदगी में से हटा चुका हूँ, कॉपर की बोतल मैं यूज़ करता हूँ। तो शाम को पानी भर के रख दिया, कॉपर का जग है उसमें पानी भर के रख देता हूँ और सुबह को उसी से पानी पीता हूँ। इसी के साथ में फिर बोतल रहती है वो भी कॉपर की है जो कि पानी पिया जाता है, या फिर बाहर लेकर जाना है तो स्टील की बोतल आप लोग यूज़ कर सकते हो। ये ऐसी चीज़ें हैं आज की डेट में आप लोग जो भी यूज़ कर रहे हो उसमें आप लोगों को प्लास्टिक देखने को मिलते हैं। जो इवन आप लोग जो कपड़े भी पहन रहे हो उसमें कई बार आप लोगों को माइक्रो प्लास्टिक उसमें से भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये माइक्रो प्लास्टिक जिस तरीके से हमारी ज़िंदगी में घुसती जा रही है, ये ज़िंदगी के साथ साथ में फूड चेन में भी आज की डेट में घुस चुकी है। मान लीजिए कोई ऐसा जीव जंतु है जो मछली से पानी के अंदर में रहती है, मछली जो है वो मान लीजिए चील ने उठाई, इसी तरीके से आप लोग देखते हैं कोई भी यहाँ पर जैसे मगरमच्छ खा रहा है मछली को या फिर इंसान खा रहा है मछली को, तो फिर वो एक तरीके से इंसानों के अंदर जो है माइक्रो प्लास्टिक आप लोग घुसती नजर आएगी। एक पैटर्न आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके चलते बगुला खा रहा है यहाँ पर मछली को, ये इस तरीके से यहाँ पर देखिए आप लोग यहाँ पर। तो मछली आज की डेट में अगर प्लास्टिक के कॉन्टैक्ट में आ चुकी है तो फिर प्लास्टिक आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में भी नजर आएगी। एक बच्चे के द्वारा भी एक वीडियो सेंड की गई, वो वीडियो जो है मैं लगाना भूल गया वीडियो के अंदर में, उसमें प्लास्टिक खा रहा है हाथी, हाँ पर प्लास्टिक फेंक दिया गया और वो हाथी उस प्लास्टिक को खा रहा है। एक मिनट रुको।
பிளாஸ்டிக் திங்குதுண்ணா.
நகருது.
எங்கே போகுது பிளாஸ்டிக்கு?
ஐயையோ.
அச்சோ பின்னாடி காட்டு மாடு தம்பி. அம்மா அப்படியே பெரிய காட்டு மாடு நிற்கிது அங்கே லாஸ்ட்டில்.
देखा आप लोगों ने लापरवाही का नतीजा, जैसे अमिताभ बच्चन ही बोलता है, देखा आप लोगों ने लापरवाही का नतीजा। तो यहाँ पर इस तरह की कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। बहुत सारे ऐसे जीव जंतु हैं जो इस प्लास्टिक की वजह से यहाँ पर जिनकी जान जा रही है, यहाँ पर भी आप लोग देखते हैं। और यहाँ पर ये पिक्चर इतनी ज़्यादा वायरल हुई थी ये वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे के टाइम पर यहाँ पर, कि एक जीव जंतु जब मर जाता है उसके अंदर से प्लास्टिक आप लोग देखो यहाँ पर। आज की डेट में जब खाने के लिए कुछ मिलता नहीं है तो अगर कुछ खाना भी जाते हैं, समुद्र के ऊपर पॉलीथीन फैली हुई है सब जगह, मछली मिल नहीं पा रही है क्योंकि पूरा समुद्र पॉलीथीन से एक तरीके से घिरा हुआ है। तो वहाँ पर जब ये खा रहे हैं जीव जंतु तो इनके पेट के अंदर प्लास्टिक आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक वीडियो डाल रखी है मैंने इसी चैनल के ऊपर, गाय के अंदर से लगभग बावन से छप्पन किलोग्राम प्लास्टिक निकली थी ऑपरेशन के थ्रू। प्लास्टिक तो फिर भी चल जाती है, उसके अंदर से बहुत सारे ओल पिन नहीं होते हैं जो लोहे के स्टील के जो पिन रहते हैं, वो भी बहुत सारे यहाँ पर देखने को मिले। जैसे तैसे कर कर जो है उसको बचाया गया उस गाय का ऑपरेशन करके। और वैसे हम लोग गाय माता बोलते हैं, पर लेकिन हम लोग अगर आसपास में कोई गाय दिखे, ऐसा नहीं कि थोड़ा सा उसकी हेल्प कर दें, तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, ये हम लोग को समझना पड़ेगा। आज की डेट में आप लोग देखते हैं ये पूरा वाईफाई बन गया है, देख सकते हैं आप लोग, आप लोगों के सामने यहाँ पर पेड़ है, पेड़ के ऊपर एक भी पत्ता नहीं है और पॉलीथीन चढ़ी पड़ी है। जिस किसी ने भी पिक्चर ली होगी, कितनी शानदार एक तरीके से पिक्चर है नहीं, हमको हमारा आईना दिखा रही है कि हम लोग किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। हमको ये सोचने के लिए मजबूर कर रही है कि क्या रियलिटी में हम लोग जिस तरीके से ज़िंदगी को लेकर चल रहे हैं वो एक ऐसी ज़िंदगी है जो कि आने वाली जनरेशन को हम लोग देना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों को हम लोग को समझना पड़ेगा, और जब तक ये चीज़ें हम लोग नहीं समझेंगे हम लोग इन चीज़ों को और ज़्यादा बर्बाद करते हुए चले जाएंगे। क्योंकि ये वही बात बोल रहा हूँ जैसे स्टार्टिंग में मैंने बोला ना आप लोगों को, जब तक आप लोग ये फील नहीं करोगे कि आप लोगों ने कोई गलती की है, कि आप लोगों ने डिसाइड किया था कोई काम करने का और आप लोगों ने वो काम नहीं किया, आप लोगों को सॉरी फील हो ही नहीं रहा है अंदर से कि ठीक है यार ये तो डे बाय डे का चीज़ें हैं तो चलती रहती है, तो आप लोग उसमें इंप्रूवमेंट ही नहीं करोगे, और आप लोग इंप्रूवमेंट नहीं करोगे तो ज़िंदगी ऐसे ही चलती रहेगी। ये जो प्लास्टिक होती है ना, खासकर अगर प्लास्टिक की बात करें यहाँ पर, तो पॉलीस्टायरीन जिसको पीएस आप लोग बोलते हैं यहाँ पर, एक तो ये प्लास्टिक आप लोगों को देखने को मिलती है, और इसी के साथ में पोनी पॉलीविनाइल जो क्लोराइड होता है जिसको पीवीसी आप लोग बोलते हैं, तो ये आप लोगों को नैनो प्लास्टिक की कैटेगरी में देखने को मिलता है। जब नैनो प्लास्टिक में बोलता हूं तो one nano is equal to one billion of a metre, यानी कि जो एक मीटर होता है उसका वन बिलियनवा भाग आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इससे समझिए आप लोग कितना छोटा ये पोर्शन होता है। और आज की डेट में एक इंसान के अंदर में उसकी सेल तक डैमेज कर रही है यहाँ पर, ये इस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर ये जा चुकी हैं। मतलब समझना कि इस बॉडी के अंदर जो सेल्स होती हैं, सेल्स के अंदर भी आप लोगों को माइक्रो प्लास्टिक जो है वो देखने को मिल रही है। इंसान के अंदर में जो जो एक तरीके से ना यहाँ पर जो इन्फ्लेमेशन की जो चीज़ें होती हैं, ग्रोथ रुक रही है यहाँ पर, इवन एक तरीके से कई सारी डिफॉर्मिटीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। टॉक्सिक जो मैरीन जो कंपाउंड है उसके ऊपर जो मैरीन कंपोनेंट है या फिर मैरीन जो लाइफ है उसके अंदर काफ़ी इंपैक्ट डाल रही है। अगर मैं आप लोगों को बताऊं, माउंट एवरेस्ट पर जाओगे तो भी प्लास्टिक देखने को मिलेगी, आर्टिक स्नो का जो बर्फ से ढका हुआ एरिया है वहां पर जाओगे तो प्लास्टिक देखने को मिलेगी। आइसलैंड जो ग्लेशियर है वहां प्लास्टिक देखने को मिलेगी। और मैराइना ट्रंच जो कि पृथ्वी के ऊपर सबसे गहरा भाग है, माउंट एवरेस्ट से भी ये आप लोग देखते हैं माउंट एवरेस्ट है 8848, हालांकि अभी इसका चेंज कर दिया गया है, अब नया जो लेटेस्ट चेक किया गया उसकी हाइट बताना कितना है, जो चाइना के साथ मिलकर चेक की थी नेपाल ने, उसकी हाइट बताना कितनी है माउंट एवरेस्ट के। अगर जाएंगे तो पृथ्वी पर सबसे गहरा पोर्शन माना जाता है, ये है बेसिकली चैलेंजर डीप, जिसको मैराइन ट्रेंच के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि 11,035 के करीब आप लोगों को गहरा है। इसके अंदर भी प्लास्टिक आज के डेट में देखने को मिलती है। तो प्लास्टिक वेस्ट जो है वो हर जगह आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। तो इसके ऊपर काम करना कितना जरूरी है, तो ये हम लोगों को अभी से ही सोचना पड़ेगा और इसके चलते बहुत सारे हम लोगों ने स्टेप भी उठाए हैं। पर लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पर अगर बात करें, सबसे बड़ी बात यह है कि अभी भी हम लोग रेस्पॉन्सिबल तरीके से बिहेव नहीं कर रहे हैं। चाहे आप लोग गंदे नाले देख लो, वहां पर अगर बाढ़ आ रही है ना कहीं पर आज के डेट में, मुंबई में बाढ़ देखने को मिल रही है, आसाम में बाढ़ देखने को मिल रही है, केरला में बाढ़ देखने को मिल रही है, जो नाले हैं, जो पानी निकलने की व्यवस्था होती है, वहां पर यार इतने कूड़े करकट भरे हुए हैं, मतलब एक तरीके से इंसान जो है वो जानवरों की तरीके से व्यवहार कर रहा है आज की डेट में। जानवर भी जंगल को स्वच्छ रखने का काम करते हैं, गंदगी नहीं फैलाते हैं, पर इंसान जहां पर रहता है वहीं पर ही गंदगी फैला रहा है। रही सही कसर इंडस्ट्री ने पूरी कर दी और जो पोल्यूशन है दूसरे तरीके के वो कहानी खत्म कर देते हैं। माइक्रो प्लास्टिक की बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन आज के डेट में वोरान जो वाराणसी, कानपुर और जो हरिद्वार ये वाले रीजन है, इसमें काफ़ी लार्ज स्केल पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा खराब है। रीज़न क्या है आज की डेट में आप लोगों को पता है, जैसे कि टायर ले लो, क्लोथ्स ले लो, फूड पैकेजिंग ले लो, बैग ले लो, कॉस्मेटिक का सामान ले लो, मालाएं बनाई जा रही हैं, म्यूनसिपलिटी का वेस्ट ले लो, आप लोग कुछ भी उठा लो। जो अभी आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, अभी जैसे कि ये कई सारी ये सेल चल रही हैं, ठीक है, फ्लिपकार्ट पर, अमेजन पर आप लोगों ने इन सेल के बारे में सुना होगा। ये बहुत ही बड़ा रीज़न होता है, बहुत सारी पैकेजिंग इनके द्वारा की जाती है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा पैकेजिंग जो है वो प्लास्टिक की पॉलिथीन की पन्नी में आप लोगों को नजर आती है, ठीक है, उसके अंदर या फिर ऊपर बाहर कहीं ना कहीं आप लोगों को प्लास्टिक जरूर देखने को मिलेगी, पॉलिथीन आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी खतरनाक चीज़ आप लोगों के सामने यहाँ पर निकल कर आती है, ठीक है। अरे हाँ, एक बच्चा पूछ रहा था सर ये जो फ्लिपकार्ट या अमेजन की जो ये सेल लगी है इसमें मुझे एक सामान खरीदना चाहिए क्या? आप लोगों को फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, बिल्कुल प्रैक्टिकल फैक्ट जो बोलते हैं। मैंने एक पर्टिकुलर, मेरा एक दोस्त था, उसने बोला कि यार मोबाइल खरीदना है, तो मैंने बोला कि यार ये मोबाइल खरीद लो, ये ठीक है, ठीक है, देखने में मतलब एक तरीके जितनी तुम्हारी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से मोबाइल ठीक है। उस मोबाइल का प्राइस जो था वो उस टाइम पर लगभग पाँच महीने पहले छब्बीस हज़ार रुपये था उस मोबाइल का प्राइस, ठीक है, छब्बीस हज़ार था। अभी यहाँ पर ये चला basically big billion day Flipkart और अमेजन का, तो उन्होंने बोला कि इस मोबाइल पर जो उसने छब्बीस हज़ार का खरीदा था पाँच महीने पहले, इन्होंने बोला इस मोबाइल को हम लोग जो है साढ़े छब्बीस हज़ार रुपये में दे रहे हैं और फिलहाल जो है इसके ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं बीस प्रतिशत का डिस्काउंट दे रहे हैं। ये आप लोगों का बेवकूफ़ जिस तरीके से काट रहे हैं ना, एक तो प्रोडक्ट अगर डील में आप लोगों को मिल रहा है ना उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम जरूर होगी। क्यों कोई अपना अच्छा प्रोडक्ट जो है डिस्काउंट में बेचेगा, आप लोग ये बताओ।
एक अच्छा प्रोडक्ट जो है वो डिस्काउंट में इसको तभी बेचेगा, या तो वो या तो वो मार्केट में निकल नहीं रहा है या फिर उस प्रोडक्ट के अंदर में कोई कमी है तभी वो उसके ऊपर डिस्काउंट लेकर आएगा। इसलिए यहाँ पर ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिल रही है। जो मोबाइल यहाँ पर डिस्काउंट में आ रहा है तो उनकी बैटरी नहीं चलती है या उनके अंदर कोई और प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी। और खासकर जिस पर लग रहा है कि डिस्काउंट रियलिटी में दिया जा रहा है, तो जैसे ही लगता है कि सेल आएगी चार पाँच महीने पहले, उनके प्राइस जो है इंक्रीज कर दिया और फिर बोल दिया कि यहाँ पर ये डिस्काउंट मिल रहा है। ये हरकतें आप लोगों को देखने को मिलेगी। मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल भी डिस्काउंट नहीं मिलता है, पर लेकिन मैक्सिमम टाइम जो है आप लोग इन चीज़ों के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते। ये मेरा एक्सपीरियंस रहा, मैंने बोला यार ये मोबाइल तो अभी खरीदा था, उसको दिलाए थे मोबाइल तो, और अभी फिलहाल प्रेजेंट टाइम पर देखो क्या कंडीशन बनी हुई है यहाँ पर ये। तो ये आप लोग देखो कि आप लोगों को कैसी चीज़ों को यूटिलाइज करना है, क्योंकि सामने वाला जो है शाम दाम दंड भेद लगाएगा अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए। पर लेकिन आप लोगों को अगर रिक्वायरमेंट है उस प्रोडक्ट की तो आप लोग खरीदे। एक एक <laughs> पर्टिकुलर दोस्त है, उसने फ़ोन खरीदा, मैंने बोला कि यार ये फ़ोन क्यों खरीद रहे हो? कह रहे इस इन फोन इस फ़ोन में अच्छी चीज़ क्या है, ये फ़ोन जो था पहले जो मिल रहा था <laughs> ये फ़ोन पचपन हज़ार रुपये का मिल रहा था, ठीक है। अभी जो सेल चल रही है इसमें बत्तीस से छत्तीस हज़ार रुपये का मिल रहा है, ठीक है, थर्टी सिक्स थाउजेंड का। मैंने कहा कि पता है कि क्यों इसको बेच रहा है ये, इस फ़ोन की बैटरी जो है वो एक दिन भी नहीं चलती, और जब इसको चार्ज करते हैं तो चार्ज होने में भी सबसे ज़्यादा टाइम लेता है। तो उसने पता है क्या बोला, कह रहा है कि यही तो चाहिए मुझे, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा एडिक्ट हो चुका हूँ फ़ोन के चक्कर में आज के डेट में कि मैं वॉशरूम में भी जाता हूँ तो फ़ोन लिए बैठा रहता हूँ और घंटों घंटों वॉशरूम में बैठा रहता हूँ। ऐसी कंडीशन आ चुकी है। मुझे ऐसे ही फ़ोन चाहिए जो जल्दी डिस्चार्ज हो जाए और जो चार्ज होने में भी टाइम ले। तो अगर आप लोग की रिक्वायरमेंट कुछ कुछ ऐसी है <laughs> जो कि बिना सर पैर वाली है, ठीक है, तो फिर तो कोई मतलब नहीं है, फिर तो आप लोग पैसे लगा सकते हैं उसके ऊपर। अन्यथा जो प्रोडक्ट आप लोग लेने जा रहे हैं उसके अंदर कोई ना कोई दिक्कत आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं किसी को भी यहाँ पर एक तरीके से डिग्रेड नहीं कर रहा हूँ। आप लोग चाहे तो अपने हिसाब से अपना दिमाग लगाकर जो भी चीज़ें आप लोग ले सकते हैं, पर कुछ भी चीज़ खरीदने से पहले एक बार एनालिसिस जरूर कर ले कीजिए कि ये चीज़ आप लोगों के लिए सही है या फिर गलत है, और सामने वाला सस्ता दे रहा है तो इसको क्यों सस्ता दे रहा है। या तो कोई ऐसा हो कि नहीं यार उसको दया एक काम करना है, ठीक है, ऐसे मत बोल देना कि सर आप भी तो लेक्चर फ्री में प्रोवाइड कराते हो, इसका मतलब इनमें क्वालिटी है, कोई गड़बड़ है, ठीक है। <laughs> कई सारे हैं महानुभाव, उसको कहीं और कनेक्ट कर देते हैं ले जाके, सर वो तो पैसे ले रहे हैं आप तो बिल्कुल फ्री में दे रहे हो, इसका मतलब बिल्कुल भी क्वालिटी नहीं है। <laughs> क्वालिटी नहीं है यार, वो तो आप लोग देख लो रिजल्ट जैसे आते हैं, कल की वीडियो देख लो, बहुत सारे मेल अब भी पड़े हुए हैं कि क्वालिटी नहीं है फिर नहीं है। <laughs> उसको उसके साथ में कंपेयर मत करना, ठीक है। तो अगर किसी को लग रहा है कि मन से कि हाँ किसी को हेल्प करनी है, वो उसको कम प्रोवाइड करा रहा है कम पैसे में, तो एक अलग बात है, ठीक है। पर लेकिन वैसे अगर कोई प्रोडक्ट मार्केट में बेच रहा है कोई कंपनी, तो वो कहीं ना कहीं अपना प्रॉफिट आप लोगों को एक तरीके से बेवकूफ़ बनाकर एक तरीके की कोशिश करेगी कि आप लोगों को माल चिपका दिया जाए। बाकी आप लोग देखो, ठीक है। तो ये जो प्लास्टिक है हर जगह आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी आज की डेट में। और सबसे खतरनाक चीज़ तो मुझे ये लगती है, जब यहाँ पर हम लोग फ़ोन खरीद कर लेकर आते हैं या फिर कोई भी चीज़ खरीदते हैं, उसके अंदर दुनिया भर की प्लास्टिक है। और अभी रिसेंटली अगर आप लोग बात करें, प्लास्टिक फ्री सोसाइटी बनाने की बात की गई हमारे देश में, और ऑल ओवर वर्ल्ड में इसके ऊपर मुहिम भी चलाई जा रही है। पर रियलिटी में अगर काला सच आप लोग देखोगे जाकर, प्लास्टिक आज के डेट में हर जगह आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। किसी भी दुकान पर जाओगे आज भी पॉलिथीन आप लोगों को मिल रही है। तो ये कंडीशन है जिसके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है।
प्लास्टिक को दूर करने का यार आप लोगों के पास में सीधा सीधा तरीका है, या तो आप लोग कपड़े का बैग रखो, कपड़े का बैग या फिर पेपर का बैग रखो। ये एक अच्छा खासा ऑल्टरनेटिव है, खासकर सिंगल यूज प्लास्टिक का। सिंगल यूज मतलब जो यूज एंड थ्रो वाली प्लास्टिक होती है, उससे एटलीस्ट आप लोगों को अपनी डिस्टेंस बनाकर रखनी है। इनके बारे में कई बार आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं डायरेक्ट, अगर आप लोगों को थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान रखें तो सही रहेगा, क्योंकि आज की डेट में जो इंडस्ट्रीज हैं उसके अंदर से भी आप लोगों को देखने को मिलेगा काफ़ी सारे जो यहाँ पर गंदगी निकल कर आती है। इसी के साथ में सीवेज जो आप लोगों को ये ट्रीटमेंट प्लांट जो ढंग से यूटिलाइज नहीं हो पा रहे हैं, और यहाँ पर भी आप लोग देखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं आज के डेट में इसके ऊपर उनका इंप्लॉयमेंट भी चल रहा है। जब बोला गया प्लास्टिक को बंद करना है तो यहाँ पर कई सारे लोग तो ये बोलने लगे कि हमारी रोजी रोटी कैसे चलेगी। हर एक इंसान ना कहीं ना कहीं अपना रोजी रोटी ढूंढ लेता है, तो उस टाइम पर अगर यहाँ पर उस पर्टिकुलर सिस्टम को हम लोग आराम आराम से ख़त्म करें सही तरीके से और उसको ऑल्टरनेटिव कोई रोजगार प्रोवाइड करा दें तो उसकी ज़िंदगी भी सुधर जाएगी और जो इन्वायरमेंट को नुकसान हो रहा है वो भी सुधरता हुआ नजर आएगा। तो ये सजेशन भी आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं कि फूड चेन को बेसिकली बर्बाद कर देते हैं। इसी के साथ में ये आज की डेट में अगर बॉडी के अंदर में यहाँ पर घुस जाती है तो दिक्कतें देखने को मिलेगी, दुनिया भर की बीमारी, खेतों में आप लोगों को प्लास्टिक नजर आती है, ठीक है, हर जगह आप लोगों को प्लास्टिक देखने को मिलेगी। जब गन्ना बोया जाता है खेतों के अंदर में, तो जैसे आप लोगों ने देखा होगा जब हम गन्ना बो रहे थे खेतों के अंदर में, तो कई बार यहाँ पर ऐसा आता है कि बीच बीच में पॉलीथीन आ जाती है, ठीक है, कई बार बीच बीच में कई सारे प्लास्टिक के टुकड़े भी आ जाते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है खेतों के अंदर भी आज की डेट में। उसी के अंदर गन्ना, उसी के अंदर गेहूँ बो रहे हैं, वही गेहूँ फिर हम लोग खा रहे हैं। ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं हम लोग समझेंगे तो ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, तो इसका सोल्यूशन निकालना जरूरी है और इसका सोल्यूशन हमसे ही स्टार्ट होता है। तो कम से कम आप लोग डिसाइड करो कि प्लास्टिक यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये पूरा एक आर्टिकल था, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर, जिसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं और क्वेश्चन भी बने तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके। और हाँ, फीडबैक जरूर दे दिया करो यार। फीडबैक देने में आप लोग क्यों इतनी बेसिकली कंजूसी बरतते हुए मुझे समझ में नहीं आता है। एक सेकंड लगती है, एक लाख लोग लेक्चर देख रहे हैं और फीडबैक कितना दे रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं ओनली दस हज़ार। आखिर क्यों? रीज़न तो बता दिया करो कि हाँ इसलिए नहीं दे रहे हैं फीडबैक। और फीडबैक में मैं तो पॉजिटिव फीडबैक बोलता ही नहीं हूँ आप लोगों को कि पॉजिटिव ही देना है, लाइक he करना है। नहीं, डिसलाइक मारो भाई वीडियो अगर पसंद नहीं आ रही है तो। कमेंट में बताओ कि ये चीज़ समझ में नहीं आई है, मुझसे पूछो तो सही, पूछ भी नहीं रहे हो। मतलब एक लाख लोग लेक्चर देख रहे हैं और दो हज़ार ओनली आंसर दे रहे हैं, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। बाकियों को तैयारी नहीं करनी या फिर बाकी बस ऐसे ही मजा चल रहा है ज़िंदगी में। एक तो ऐसा है कि जिनको बस अवेयरनेस के लिए देखनी है, क्या दो ही हज़ार लोग ऐसे हैं जो पढ़ने वाले हैं, बाकी सब अवेयरनेस के लिए देख रहे हैं? ये भी बता दो यार मुझे कम से कम। <laughs> तो यार पार्टिसिपेट जरूर किया करो, ठीक है। मुझे अच्छा लगता है जब आप लोग आंसर देते हो, जब भी कोई क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ, ओके। हेल्थ के बारे में जब आप लोग बात करते हैं यहाँ पर, तो हेल्थ से रिलेटेड कोई भी टॉपिक अगर आ जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और डायरेक्ट आर्टिकल 21 जो है संविधान में, वो आप लोगों की राइट टू लाइफ और अच्छी हेल्थ भी आप लोगों की वहीं से निकल कर आती है, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा।
एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, जो खासकर लड़कियां होती हैं, जैसे कि अगर बात करें तो उनको मैटरनिटी लीव के बारे में बात की जाती है, ठीक है। जो मैटरनिटी जो लीव होती है वो एक पर्टिकुलर आर्टिकल से निकल कर आती है और वो जो आर्टिकल है वो डीपीएसपी के अंदर है, पार्ट फोर के अंदर में। वो आर्टिकल कौन सा है संविधान के अंदर में, वो आप लोगों को बताना है। रिसेंटली स्टेट पीसीएस के अंदर में यहाँ से क्वेश्चन निकल गया था, ठीक है। तो समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर आगे आप लोगों से स्टेटमेंट देकर UPSC पूछ सकता है, तो इसको जरूर आंसर दीजिएगा। ओके, ये काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और रिसेंटली अभी यहाँ पर न्यूज में है और यहाँ से UPSC के द्वारा अभी रिसेंटली आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा गया। यहाँ पर आप लोग देखिए, यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है अभी 2022 में ही आप लोगों से पूछा गया। जो नक्सलिज्म है, जो नक्सलवाद है, यहाँ पर बोला गया कि सोशल, इकोनॉमिक और डेवलपमेंट इशू आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो मैनिफेस्टिंग करता है as a violence, internal security के लिए थ्रेट आप लोगों के लिए क्रिएट करते हैं यहाँ पर। तो इससे रिलेटेड जो इशू है वो आप लोगों के बारे में बात करनी है और इसको टैकल करने के लिए क्या क्या चीज़ें हम लोग कर सकते हैं, उसके बारे में क्या क्या रणनीति बना सकते हैं। तो इससे रिलेटेड, ये सिक्योरिटी से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया। तो आप लोगों को याद होगा, ये जब मैंने बात करी इसके बारे में तो आप लोगों को यहाँ पर एक आर्टिकल मैंने डिस्कस किया था, ठीक है, कि गवर्नमेंट का जो इनिशिएटिव है यहाँ पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म इसको बेसिकली बोलते हैं। और हमारे देश में काफ़ी सारे ऐसे रीजन है जहाँ पर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है और ये प्रॉब्लम आज की नहीं है, ये काफ़ी पुरानी प्रॉब्लम है। पुराने टाइम पर जो यहाँ पर जमींदार वगैरह हुआ करते थे वो ऐसी हरकतें किया करते थे कि यहाँ पर लोगों से काम कराना, उनको प्रॉपर वे में सपोर्ट न प्रोवाइड कराना। और ऐसे आप लोगों ने देखा होगा कई सारी मूवीज भी बनती पुराने टाइम में जमींदारी के ऊपर, क्योंकि जमींदार जो है वो लोगों का खून चूसना स्टार्ट कर चुके थे अपने फायदे के लिए। तो जब जब ऐसी सिचुएशन, ऐसी कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलती है, तब तब यहाँ पर उसमें चेंज करने के लिए सोसाइटी में कोई ना कोई अपना जो है हाथ आगे उठाता है और यहाँ पर किसी न किसी तरीके से उससे निकलने की कोशिश करते हैं। तो एक नक्सलबारी विलेज है जहां से ये प्रॉब्लम जो है काफी लार्ज स्केल पर निकल कर आई। और नक्सलबारी विलेज कहां पर है? ये है वेस्ट बंगाल के अंदर में। वहां से ये चीजें स्टार्ट हुई और इसी के नाम से यहाँ पर इसका नाम जो है ये नक्सलिज्म पड़ गया। अभी रिसेंटली यहाँ पर अमित शाह जी के द्वारा इसके बारे में बोला गया था कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोग इसको रिड्यूस कर चुके हैं काफी लार्ज स्केल पर। तो आज की डेट में यहाँ पर इससे काफी सारे सोल्यूशन भी निकाल चुके हैं। तो ऐसा नहीं है कि इससे सोल्यूशन नहीं निकले हैं, यानी कि सोल्यूशन भी निकल रहे हैं, पर लेकिन उस लेवल पर सोल्यूशन नहीं निकल रहे हैं कि हम लोग बोले कि ये काफी ज्यादा खत्म हो गए हैं। होम मिनिस्टर जी के द्वारा यहाँ पर यह बोला गया था कि पहले ये यहाँ पर कई सारे डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता था, लगभग 96 डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिलों के अंदर में। अभी हम लोगों ने यहाँ पर रणनीति चला चलाकर यहाँ पर ये 41 में रह गए हैं, यानी कि आधे के करीब यहाँ पर हम लोगों ने इसको खत्म कर दिया है। खासकर अगर बात करें यहाँ पर जो बस्तर वाला रीजन है छत्तीसगढ़ के अंदर में, आंध्रा उड़ीसा का बॉर्डर आप लोगों को देखने को मिलेगा, कई सारे ऐसे एरिया जहां पर ये काफी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। उसी का सोल्यूशन यहाँ पर निकाला जा रहा है। यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो कॉन्टिन्यूसली मिलकर यहाँ पर काम कर रही है ताकि इसके प्रॉब्लम जो है उसके सोल्यूशन यहाँ पर निकाले जा सके।
सॉल्यूशन कई सारे शानदार इनके द्वारा बनाए गए, जैसे यहाँ पर ग्रे हंट ऑपरेशन चलाया गया 1989 में, और ये काफी शानदार ऑपरेशन है जिसका नाम यहाँ पर एक स्टैंडर्ड शब्द यूज किया गया, समाधान। समाधान का मतलब क्या था यहाँ पर? Smart leadership, aggressive strategy, monitor और ट्रेनिंग करना जिनको लेकर जा रहे हो, एक्शनेबल इंटेलिजेंस होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि हो कुछ रहा है ग्राउंड लेवल पर और बताया कुछ जा रहा है, जिसकी वजह से कई बार कई सारे लोगों की जान चली जाती है। यहाँ पर बात की गई कि परफॉर्मेंस इंडिकेटर, किस किस की परफॉर्मेंस अच्छी आ रही है और कौन सा एरिया में सही रिजल्ट आ रहा है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना, सही तरीके से चीज़ों को फाइनेंस करना और इसी के साथ में एक प्रॉपर एक्शन लेना, उसके लिए प्रॉपर माहौल तैयार करना। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिली। खासकर ऐसे डिस्ट्रिक्ट जिनको एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट की कैटेगरी दी गई 2018 में, तो वहां से लगा कि अगर उनको ट्रांसफॉर्म करना है तो पहले यहाँ से एक्सट्रीमिज्म जो है वो खत्म करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलती है। एक मूवी आई थी अभी रिसेंटली, आप लोगों ने देखा होगा, अभय देओल भी था उस मूवी के अंदर में। मूवी का नाम क्या था, इसमें लाल सलाम बोलते हैं ना, एक गाना भी था उसका, महंगाई की महामारी ने हमरा भट्टा बिठा दिया, उन्हें चले गरीबी हटाने गरीबों को हटा दिया। तो वो वाला जो गाना है उसमें बेसिकली दिखाया गया है कि रियलिटी में कई सारे लोग जो हैं वो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो इसके चलते यहाँ पर उसका सोल्यूशन निकालना है। इसीलिए गवर्नमेंट ने कई सारे इनिशिएटिव स्टार्ट किए कि अगर कोई स्वेच्छा से छोड़कर आना चाहता है तो उसको कुछ सपोर्ट प्रोवाइड कराई जाएगी और यहाँ से चीज़ें भी जो है वो थोड़ी सी आगे लेकर चली जाएगी, ताकि वो अपनी ज़िंदगी जो है वो सही तरीके से लेकर यहाँ पर चल सके। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। वैसे रीज़न क्या है, जैसे मैंने बताया ट्राइबल कम्युनिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश नहीं है, क्योंकि फॉरेस्ट कंजर्वेशन की जब बात आती है उनसे उनके अधिकार यहाँ पर छीने जा रहे हैं, ठीक है। सोशियो इकोनॉमिक गैप काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, जो अमीर है वो काफ़ी ज़्यादा अमीर है, गरीब काफ़ी ज़्यादा गरीब है, और गरीबों का शोषण होता है, अमीरों का कोई शोषण नहीं करता है। यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो ऊपर से नीचे की अप्रोच लेकर चलते हैं, जबकि नीचे से ऊपर की अप्रोच लेकर चलनी चाहिए कि जनता से पूछे कि दिक्कतें क्या हैं भाई साहब बता दो, हम तुम्हारी दिक्कतें दूर करने हैं। तो जब तक वो दिक्कतें नहीं पूछेंगे और दिक्कतों के ऊपर काम नहीं करेंगे तब तक ये सिचुएशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो एक ऐसा एरिया है जिसके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, और अगर अभी यहाँ पर इसके ऊपर प्रॉपर काम करना स्टार्ट कर दिया तो आने वाले टाइम पे सोल्यूशन भी आप लोगों को यहाँ से निकलता हुआ नजर आएगा। आप लोग ही क्या रहा है इसके बारे में, और जैसे UPSC क्वेश्चन पूछ लिए धड़ल्ले से यहाँ से, तो अच्छे से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से कई बार पूछे जाते हैं, किन किन एरिया में यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिलती हैं उनके बारे में भी आप लोग याद रखिएगा। देख कहीं भी सोसाइटी में कोई भी इशू अगर देखने को मिल रहा है ना तो उसकी जड़ तक जाइए कि वो इशू है क्यों, तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि इसको खत्म कैसे करना है। मान लीजिए आज की डेट में जैसे कई सारे बच्चे बोल रहे हैं रेगुलरली, आप लोगों ने देखा होगा एक बात यहाँ पर निकल कर आती है, सर हिंदी में पीडीएफ प्रोवाइड करा दो, ठीक है यार हिंदी में पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा उसके में कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन वो अकेले से मेरे से नहीं हो पाएगी, ठीक है। उसके लिए पर्टिकुलर एक बंदा रखना पड़ेगा, क्योंकि मैं खुद जब पीपीटी बनाता हूँ इसमें मुझे इतने सारे घंटे लगते हैं, ठीक है। उसके बाद में फिर यहाँ पर इसको लेक्चर को रिकॉर्ड करना और वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने आती है, अपलोड करना, डिकोड करना, उसमें एक प्रॉपर आप लोगों को सिस्टमेटिक वे में इंसान चाहिए, क्योंकि जो भी सॉफ्टवेयर से हम लोगों ने सोचा था कि ये हो जाएगी उसमें उल्टी सीधी हिंदी आती है फिर, तो मैं नहीं चाहता कि उसमें ट्रांसफॉर्म करके आप लोग कुछ पढ़ो और वहाँ पे कुछ निकल कर आए।
तो इसके चलते मुझे कुछ वैसे तरीके से करना पड़ेगा। अगर कोई ऐसा है जिसको लगता है कि वो टाइम निकाल कर इसको हिंदी में ट्रांसफ़र कर सकता है पूरी पीपीटी को, तो वो मुझे बता देना, मुझे सेंड कर दिया करना। अगर आप लोग हेल्प करना चाहते हैं थोड़ी सी, तो आना आगे निकल कर, देखता हूँ कौन आता है, एक लाख लोगों में से कौन आता है योद्धा जो इस काम को करने के लिए तैयार है, ठीक है। तो ये आप लोग कर सकते हैं, कई सारे बच्चों का फ़ायदा हो जाएगा कि मॉर्निंग में पीडीएफ डाल दो, फिर आप लोग उसको इवनिंग तक जो है हिंदी में कन्वर्ट कर दो। है कोई ऐसा? या फिर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकता है study lover Veer at the rate Gmail dot com पर, अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोग ये काम कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि प्रॉपर वे में यहाँ पर जो हिंदी वालों को भी मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर फिर वही चीज़ें होती हैं यार, क्योंकि टाइम इतना लगता है, मैं अकेला खुद से करने बैठूंगा तो वो फिर वही इसी तरीके से चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। और इसके अलावा भी यार और बहुत सारे काम हो जाते हैं मेरे पास में, तो इसकी वजह से यहाँ पर ये चीज़ें जो है पॉसिबल नहीं हो पाती है, ठीक है। अभी थोड़ा सा और बिजी शेड्यूल चल रहा है, ऐसा नहीं कि इसको करूँगा ही नहीं कभी, अभी थोड़ा रुकिए, कुछ महीनों बाद में हो सकता है आप लोगों को इसका सोल्यूशन मिल जाए, पर प्रेजेंट टाइम पर थोड़ा सा आप लोग इसको एंजॉय कर लीजिए, क्योंकि देखिए हिंदी में कंप्लीटली मैं बोलता ही हूँ, ठीक है। अगर आप लोग देखोगे सारे शब्द मैक्सिमम हिंदी में रहते हैं, इंग्लिश में बस लिखा रहता है, बाकी गूगल ट्रांसलेटर का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक सजेशन मैं देना चाहूँगा, अगर रियलिटी में आप लोग सीरियस एस्पायरेंट हैं UPSC के, तो आप लोगों को कम से कम एटलीस्ट इंग्लिश को अंडरस्टैंड करना आना चाहिए आप लोगों को। अगर इंग्लिश से भागोगे तो बहुत बड़ी दिक्कत आप लोगों को देखने को मिलने वाली है हर एक आप लोगों को पड़ाव पर। ये ऐसी चीज़ है कि आप लोगों को सीख लेनी चाहिए और इसको हवा न बनाओ, इसको लैंग्वेज के तरीके से इसको ट्रीट करो कि हाँ एक लैंग्वेज है यार, वो हम लोग को सीखनी है। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ, जैसे आप लोगों को वोकेबलरी प्रोवाइड कराता हूँ डेली, उनके ऊपर सेंटेंस फॉर्मेशन आप लोग कर सकते हो। कोशिश करो कि कोई भी एक आर्टिकल डेली उठाकर पढ़ लो, जैसे एनसीईआरटी वगैरह पढ़ते हो, कोई कोई भी एक आर्टिकल किसी भी न्यूज़पेपर का आप लोग एक उठाकर पढ़ सकते हो, आप लोग की वोकेबलरी उससे भी इंप्रूव होगी और रीडिंग स्किल भी आप लोग की बढ़ेगी। जो न्यूज़ आती है आज के डेट में आप लोग देखते हैं ऑल इंडिया रेडियो पर भी न्यूज़ आती है, ठीक है। इसी के साथ में आप लोगों को अलग अलग चैनल पर न्यूज़ देखने को मिलती है। अगर इंग्लिश में न्यूज़ आती है तो इंग्लिश में आप लोग उसको सुन सकते हो। मतलब इंप्रूव करने के तरीके ढूंढो, उससे बचने के तरीके मत ढूंढो। अगर आप लोग उससे बचने का तरीका ढूंढोगे तो अब तक बचते आ रहे हो, आखिर कब तक बचोगे ये तो सोच लो एक मिनट के लिए। आगे चलकर चलो आप लोग यहाँ पर अभी थोड़े टाइम के लिए बच भी गए, ये चीज़ें और बढ़ने वाली है आगे चलकर। इंग्लिश एक रिक्वायरमेंट है यार, ये ग्लोबल लैंग्वेज है, आप लोगों को इसको सीखना ही पड़ेगा। किसी भी पोस्ट पर जाओगे कल को चलकर आप लोगों को उसके बारे में आप लोगों को वरना हमेशा एम्बेरसमेंट फील करते हुए आप लोग नजर आओगे, बेइज्जती होती नजर आएगी। तो कम से कम इतना सीख लो कि आप लोग अंडरस्टैंड कर सको, इतना तो कम से कम आना चाहिए। बोल नहीं पाते हो एक अलग बात है, अंडरस्टैंडिंग तो कम से कम आप लोगों की डेवलप होनी चाहिए। तो ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसके ऊपर थोड़ा सा काम करो, एफर्ट डालो जरूर, और ये आसान लगने लगेगी, क्योंकि वो चीज़ आसान नहीं लगती जिसके ऊपर हम लोग एफर्ट नहीं डालते हैं, वही चीज़ें हमें सबसे ज़्यादा टफ लगती है। ये मेरी राय है, आप लोगों की कोई और राय हो तो आप लोग बता सकते हैं। बाकी कोशिश करो यार, इंप्रूव करने की कोशिश करोगे तो इंप्रूव जरूर होगी, ठीक है। और मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट है, आप लोग कर सकते हो। तो ये था पूरा आर्टिकल, फीडबैक जरूर देना कैसा लगा, और ये क्वेश्चन जो है इसको लिखने की कोशिश जरूर कीजिएगा, क्योंकि UPSC के द्वारा इसी साल में यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं।
कुछ छोटी शॉर्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, हालांकि ज़्यादा शॉर्ट भी नहीं है, ठीक है, तो ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल खत्म हो जाएगी एकदम। तो डिटेल में थोड़ा सा डिस्कस करूंगा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में। पीएम केयर फंड के बारे में बात की जा रही है रिसेंटली अभी न्यूज़ में। Prime minister care fund normally आप लोग इसको बोलते हैं, और कोविड नाइन्टीन के टाइम पर इसको लॉन्च किया गया। अभी रिसेंटली क्यों न्यूज़ में आ गया? अभी रिसेंटली इसलिए न्यूज़ में आ गया क्योंकि यहाँ पर रतन टाटा जी जो कि फॉर्मर चेयरमैन है टाटा सन्स के, और केटी थॉमस जो कि फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज, इसी के साथ में यहाँ पर करिया मुंडा जो कि फॉर्मर डिप्टी स्पीकर, इनके द्वारा यहाँ पर एज ए ट्रस्टी के तौर पर इसको ज्वाइन कर लिया गया। आप लोग बोलोगे सर ये ट्रस्टी सुन तो रहे हैं पर लेकिन ये ट्रस्टी होता कौन है? ट्रस्टी वो इंसान होता है जो कि आप लोगों की एवज में उसकी रखवाली करेगा, यानी कि वो पर्सन जो कि इस पैसे की देख रेख करेगा, ठीक है, किसी और के लिए, यानी कि पैसा इनका नहीं होगा, पैसा किसी और का है और किसी और पर्पज के लिए यूटिलाइज किया जाना है, तो ये इसकी देख रेख करेंगे यहाँ पर, ये ट्रस्टी बन गए यहाँ पर, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। ये जो फंड था जिसको पीएम केयर फंड बोला गया, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ये लाया गया था ताकि उसकी दवाई बनाने में रिसर्च किया जा सके, लोगों तक हेल्थ की सर्विस पहुंचाई जा सके, उसके लिए यहाँ पर इसको लाया गया था। तो बोला गया कि इसके लिए कोई बजट की सपोर्ट नहीं है कि बजट में निर्मला सीतारमन जी या फिर हमारी कोई फाइनेंस मिनिस्टर अनाउंस करेंगे कि इस फंड में इतना पैसा जाएगा उससे हम लोग ये काम करेंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो इस फंड में कोई पैसा नहीं जाता है, ऐसा आप लोग समझ सकते हैं। ये एक तरीके से डोनेशन की बात यहाँ से निकल कर आती है। जो लगता है डोनेट कर सकते हैं वो डोनेट करते हैं, जिसको लगता है डोनेट नहीं करना है वो डोनेट नहीं करेंगे। तो ये फंड है जो कि डोनेशन के बेस पर चलता है। पीएम केयर में अगर कोई पैसा देता है तो यहाँ पर 80G का बेनिफिट देखने को मिलेगा, 100% टैक्स एग्जेम्पशन। <laughs> मेरी हंसी आ गई। एक बच्चा जो है वो बोला है कि सर SLV कमांडो बनना है और वो जॉब करता है, ठीक है, बच्चा का मतलब ठीक ठीक एज है, तो कह रहा है कि सर अगर मैं यहाँ पर डोनेशन करता हूँ इसके SLV बेसिकली फैमिली के अंदर में एज ए SLV मेंबर बनता हूँ तो क्या मुझे टैक्स में छूट मिलेगी इससे? <laughs> यार ये तो यूट्यूब से पूछो या फिर गवर्नमेंट से पूछो, वो ऐसा कुछ करेंगे क्या नहीं करेंगे, ठीक है, तो मुझे इसके बारे में कुछ आइडिया नहीं। <laughs> तो प्राइम मिनिस्टर जो है यहाँ पर वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है इसके, यानी कि प्राइम मिनिस्टर जैसे ही बनेगा कोई वो चेयरमैन बन जाएंगे। पीएम केयर फंड के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन, ये एक माइक्रो डोनेशन है, मतलब दस रुपए तक का भी आप लोग यहाँ पर डोनेट कर सकते हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, क्वेश्चन एग्जाम में बना रिसेंटली अभी। इसके अंदर कौन कौन से मिनिस्टर हैं, डिफेंस, होम और फाइनेंस मिनिस्टर आप लोगों को यहाँ पर इसके अंदर देखने को मिलेंगे। पूरा नाम क्या है, इसको बोलते हैं prime minister citizen assistant and relief in emergency situation, यानी कि कोई इमरजेंसी सिचुएशन बन जाए, अभी तो कोविड नाइन्टीन की है, आगे कोई और बन गई तो इस फंड को यूटिलाइज किया जा सकता है। अगर आप लोग मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट के बारे में बात करें तो कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत आप लोगों को टैक्स में छूट मिलेगी, और अगर आप लोग इंडिविजुअल हैं टैक्स पे करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर जो एट्टी जी फॉर्म है इनकम टैक्स का उसके तहत आप लोगों को छूट मिलेगी।
ये बोला गया यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि ये पहला फंड है, इससे पहले prime minister national relief fund जिसको PMNRF आप लोग बोलते हैं वो भी था, जो कि यहाँ पर 1948 में क्रिएट किया गया था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, और वो अब तक इस्तेमाल किया जा रहा था। चाहे केरला में फ्लड आई, चाहे यहाँ पर फ्लड आई, चाहे कहीं पर और भी सपोर्ट प्रोवाइड कराने वाली बात हो, तो यहाँ पर क्रिएट किया गया। तो वो जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा क्रिएट किया गया और ये क्रिएट किया गया यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा। कई सारे लोग यहाँ पर इसको लेकर गुस्सा भी होते कि ये फंड क्यों बना दे जब ऑलरेडी एक फंड है, तो उसके ऊपर भी कई सारे सवाल और जवाब हुए, पर लेकिन फिर ये चीज़ें जो हैं वो साइड में हो गई। अब ये फंड जो है वो काम कर रहा है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है यील्ड कर्व के बारे में, यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं उपज कितनी पैदावार हुई है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं बेसिकली। तो याद रखिएगा ये शब्द, क्योंकि ये भी अपने आप में कई बार कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है। तो ये उपज या फिर पैदावार आप लोग बोल सकते हैं। आखिर ये है क्या यील्ड कर्व, ये जो कंट्रोल, इसके बारे में अगर आप लोगों से कोई पूछ ले तो ये जापानीज जो येन है, जैसे हमारी करेंसी रुपी है, जापान की येन है, यूएसए की डॉलर है, चाइना की क्या है ये आप लोग बताइए, ठीक है। इसी के साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा यूरोप की क्या है, आप लोगों को यूरो देखने को मिलेगा, ठीक है, और यूके की क्या है वो आप लोगों को पाउंड देखने को मिलेगा। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो जापान चाहता है कि अपनी करेंसी को कंट्रोल करके चले, तो उसके लिए यहाँ पर ये लॉन्ग टर्म कंट्रोल चाहता है। मैं यहाँ पर आप लोग कुछ बातें बताऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, कुछ कई सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर इससे समझ में आ जाएगी। देखिए नॉर्मली क्या होता है, हमारी लोगों के हाथ में मार्केट में जितना पैसा होगा लोग उतना ही ज्यादा खर्च करेंगे, जितना ज्यादा लोग खर्च करेंगे उतना ही मार्केट में प्रोडक्ट की खपत बढ़ेगी, और जितना प्रोडक्ट की खपत बढ़ेगी उतना ही ज्यादा उसके चलते जो प्रोडक्टिविटी इकोनॉमी की बढ़ेगी। पर लेकिन कई बार क्या होता है, कई सारे प्रोडक्ट मार्केट में उनकी खपत इतनी खत्म हो जाती है कि वो मिल ही नहीं पाता है और फिर वो इन्फ्लेशन हो जाता है, यानी कि वो प्रोडक्ट का प्राइस काफी ज्यादा बढ़ जाता है। जब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर बढ़ने लगती है, ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है कि लोगों के हाथ में पैसा धड़ल्ले से भरा पड़ा है और यहाँ पर क्या कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ किसी न किसी में दबाकर इन्वेस्टमेंट किए जा रहे हैं और उसकी वजह से कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है कई बार चीज़ों की वजह से। तो इन्फ्लेशन अच्छा भी होता है, जब हद से ज़्यादा चला जाए तो बुरा भी होता है, क्योंकि थोड़ा सा इन्फ्लेशन बढ़ गया तो इसका मतलब है कि मार्केट में रिक्वायरमेंट बढ़ गई है, और मार्केट में रिक्वायरमेंट बढ़ गई तो आप लोगों को प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा, और आप लोगों को प्रोडक्ट बनाना पड़ेगा तो इंप्लॉयमेंट जनरेट होगा। तो इन्फ्लेशन अच्छा भी होता है, तो ऐसा नहीं कि इन्फ्लेशन को नेगेटिव विचार के साथ में ही आप लोगों को बना के रखना है। अब जैसे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन लेकर आता है। ओपन मार्केट ऑपरेशन, उसमें क्या करता है, वो सिक्योरिटी को खरीदता और बेचता है। यानी मान लीजिए आप लोगों के पास में गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है, कोई एक पेपर है जिसमें इन्वेस्टमेंट आप लोगों ने किया, आरबीआई बोलेगा कि ये पेपर मुझे दे दो और मैं आप लोगों को पैसा दूंगा। इसका मतलब है कि आप लोगों के हाथ में पैसा आ गया, अब मार्केट में जाकर आप लोग कुछ भी खरीद सकते हैं उससे, उस पैसे से। पर लेकिन अगर अपोजिट हो जाए, यहां पर आप लोगों को आरबीआई बोले कि वो सिक्योरिटी आप लोगों को बेच रहा है, आप लोगों से पैसा ले रहा है, यानी कि आप लोग इन्वेस्टमेंट करो सिक्योरिटी में, तो इसका मतलब मार्केट से पैसा खींचा जा रहा है। तो इसको बोलते हैं मार्केट में लिक्विडिटी बढ़ाना या फिर लिक्विडिटी को कम करना या एक तरीके से मार्केट में से पैसे को खींचना।
तो बाइंग और सेलिंग जो यहाँ पर एक तरीके से बॉन्ड या सिक्योरिटीज होती हैं, तो वो यहाँ पर डिसाइड करती है कि कैसे यहाँ पर जो रेट को कंट्रोल करना है। सेम पैटर्न यहाँ पर क्वांटिटेटिव ईजिंग यूज किया जाता है शब्द अमेरिका के द्वारा, ठीक है। हालांकि वो शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर इसको यूज करते हैं और यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए यूज किया जा रहा है। बोला जा रहा है कि कल को रिसेशन भी आता है या फिर मंदी आती है, यहाँ पर कमी आती है किसी चीज की, तो उसको भी कंट्रोल किया जा सकता है। जापान का जो ये सिस्टम है जो कि यहाँ पर जापान का बैंक जो है इस्तेमाल कर रहा है। जापान का बैंक इतना ताकतवर है, कई बार ये माना जाता है कि जापान की जो इकोनॉमी है उससे भी ज्यादा ताकतवर जापान का बैंक है। जैसे कि आप लोग बोलने लगे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में इतना पैसा है, इतना हमारी जीडीपी भी नहीं है, तो इसको नॉर्मली सबसे आप लोग बोल सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में याद रखिएगा, ठीक है। कुछ बेसिक चीजें यहाँ पर नेशनल लेवल की डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा डील साइन की गई land as well as anti ship जो कि सरफेस टू जो सरफेस ब्रह्मोस मिसाइल जो कि डिस्कस की ब्रह्मोस एयरस्पेस प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है। एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स, आप लोग कौन ऐसे थे जो एनसीसी में पार्ट रहे हैं आप लोग कभी? एनसीसी में मैंने कोशिश की थी यार, मेरे गांव में मेरा एडमिशन हो गया और वहाँ पर एनसीसी नहीं थी, ठीक है, तो मैंने एनसीसी जो है वो नहीं ले पाया, वरना मेरा बड़ा मतलब मन था एनसीसी लेने का। यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, यहाँ पर इनके द्वारा एमओयू साइन किया गया कि प्लास्टिक पोल्यूशन को कैसे कम करना है, ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। इंटरनेशनल साइन योगा डे के बारे में, साइन डे के बारे में हम लोगों ने बात की थी। आईबीएसए यानी कि इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका, ये डायलॉग है, ट्राइलेटरल डायलॉग है। ये रिसेंटली अभी इनकी मीटिंग आप लोगों को न्यूयॉर्क में देखने को मिली, ठीक है। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन क्यों हो गया यहाँ पर, क्योंकि ना तो इंडिया के अंदर हुई, ना ब्राजील के, ना साउथ अफ्रीका के, ठीक है, तो न्यूयॉर्क में हुई। 106 एक्टिविस्ट जो है खासकर पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के अरेस्ट कर लिए गए हैं एनआईए के द्वारा। ये माना जा रहा था कि देश के अंदर में ये एक तरीके से गलत तरीके से काम कर रहे थे और यहाँ पर एक पर्टिकुलर रिलीजन को प्रमोट कर रहे थे यहाँ पर, और इनको फंडिंग मिल रही थी और टेररिस्ट को सपोर्ट कर रहे थे। यहाँ पर देश के अंदर में अभद्र व्यवहार या फिर दंगे भड़काने के लिए, सौहार्दपूर्ण माहौल को खराब करने के लिए, तो उसके चलते यहाँ पर ये काफी लार्ज स्केल पर अभी आप लोगों को चीजें देखने को मिली। तो यहाँ पर इनके ऊपर जो है कई सारी रेड मारी गई, किसके द्वारा? ये रेड मारी गई एनआईए के द्वारा, ठीक है। तो एनआईए जो है हमारी कंट्री में एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इस फील्ड में काम करती है, जिसको नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी आप लोग बोलते हो। ये जो एजेंसी बनाई गई थी, ऐसा नहीं कि हम लोग आसानी से काम करते हैं, आप लोगों को पता होगा 2008 में अटैक हुआ था मुंबई के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद में इसको बनाया गया जो कि आप लोगों के सामने है एनआईए, ताकि टेररिस्ट अटैक को यहाँ पर रोका जा सके, आगे आने वाले टाइम में फिर कोई ऐसा टेररिस्ट अटैक देखने को नहीं मिले जैसा 26/11 का हमारी कंट्री में मुंबई के अंदर में देखने को मिला था। तो उसके चलते यहाँ पर ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया, दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, और आने वाले टाइम में यहाँ पर कोई अटैक ना हो सके कहीं और, उसको रोका जा सके, इसलिए हैदराबाद, गुवाहाटी, कोच्चि, लखनऊ, मुंबई, कोलकाता, रायपुर, कई सारे और रीजन में भी यहाँ पर, चंडीगढ़ में भी है, राय, राय, रांची में भी है, चेन्नई में भी है, इम्फाल में भी है, इसकी अलग अलग सब ऑफिस खोले जा रहे हैं ताकि फटाफट वहां पर काम करना स्टार्ट किया जा सके। अभी रिसेंटली इसमें पावर दे दी गई थी एनआईए को कि कोई भी इंडिविजुअल या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन जो है उसको भी यहाँ पर आराम से टैकल कर सकते हैं टेररिज्म की जब बात आए।
और यहाँ पर इसके चलते एनआईए जो है बाहर जाकर भी इन्वेस्टिगेशन कर सकती है। जैसे श्रीलंका में ईस्टर बॉम्ब हुआ था ब्लास्ट, वहां पर काबुल के अंदर में, यहाँ पर गुरुद्वारा के अंदर बॉम्ब, बॉम्बिंग हुई, उसके अंदर भी बाहर भी जाकर ये काम कर सकते हैं। तो एनआईए काफी पावरफुल आप लोग ये बॉडी बोल सकते हो, ठीक है। Minister of state for culture जिनका नाम है यहाँ पर मीनाक्षी लेखी, ठीक है, उनके द्वारा वॉल ऑफ दिल्ली, ठीक है, एक पेंटिंग यहाँ पर जो कि 75 जो हिस्टोरिक साइट है यहाँ पर ये अभी स्टार्ट की गई, एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात की जा रही है पीएसयू आरईसी को महारत्ना का स्टेटस दे दिया गया है, ठीक है। महारत्ना जो मिल जाता है किसी पर्टिकुलर कंपनी को, तो इसका मतलब ये होता है कि ये कंपनी जो है अपने आप अपने हिसाब से यहाँ पर अब काम कर पाएगी, जिसके चलते यहाँ पर आगे आने वाले टाइम में ये रहता है कि यहाँ पर एक तरीके से मतलब अब ये ऑटोनॉमी उसको और ज़्यादा दे दी जाती है, ठीक है, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर अभी यहाँ पर इस कंपनी को यहाँ पर ये स्टेटस मिल गया, तो इसका मतलब है कि हमारे देश में और अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही हैं, अभी आने वाले टाइम में चीज़ें और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं, ठीक है। तो R E C private limited आप लोगों को यहाँ पर ये कंपनी देखने को मिलेगी जिससे महारत्ना का स्टेटस दिया गया है, ठीक है। वैसे ये ऐसी जो न्यूज़ होती है कई बार आप लोगों से पूछ ली जाती है अलग अलग तरीके से कि इसके बारे में आप लोग बताओ कैसे आप लोग इसको देखते हो, ठीक है। तो आर ई सी जो है, जो आर ई सी जो है याद रखिएगा ट्वेल्थ नंबर की है यहाँ पर, ये ट्वेल्थ नंबर की महारत्ना है, इससे पहले और भी महारत्ना हमारे देश में। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। प्रॉपर यहाँ पर इसको मैनेज करने के लिए बोर्ड रहता है जो कि चीज़ों को मैनेज करता है, और यहाँ पर ये देखा जाता है कि अगर वो एक तरीके से जिसकी पावर जो है सीलिंग जो है पंद्रह प्रतिशत नेटवर्थ जो भी यहाँ पर होती है और लिमिटेड पाँच हजार करोड़ आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब कुछ ये डेटा है जो कि आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए। जो महारत्ना का स्टेटस है दो हज़ार दस में इंट्रोड्यूस किया गया था कि हमारे देश में ऐसा भी कुछ होना चाहिए ताकि इंटरनेशनल लेवल पर ढंग से काम किया जा सके। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। महारत्ना में अगर बात करेंगे तो आप लोगों को बहुत सारी ऐसी कंपनीज देखने को मिलेगी, ठीक है, जैसे कोल इंडिया हो गया, ये सारी आप लोग देखते हैं, बहुत सारी हैं, आप लोग जाकर देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा। तो बेसिक चीज़ें हैं। आरबीआई के द्वारा कैंसिल कर दिया गया सोलापुर बेस जो लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक था उसका लाइसेंस हरकतों की वजह से। अट्ठावन हजार करोड़ रुपए टैक्स जो है यहाँ पर ये देखने को मिला, जो बात की जा रही है टैक्स लॉस्ट हो गया, सॉरी, ठीक है, ड्यू टू गलत तरीके के ट्रेड से यहाँ पर अलग अलग चीज़ों में ये बताया गया यहाँ पर, ठीक है, ये एक इन्फॉर्मेशन है। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है फर्स्ट कंसाइनमेंट जो कि प्लांट बेस्ड मीट है यहाँ पर, जो कि वीगन फूड कैटेगरी में एक्सपोर्ट किया जा रहा है टू यूएसए फ्रॉम गुजरात। तो ये एक तरीके से प्लांट बेस्ड मीट यानी किसी जानवर को नहीं मारा जाएगा और मीट जैसा ही टेस्ट आएगा, तो ये काफी अच्छा आविष्कार आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है अतुल चतुर्वेदी, ये इलेक्ट किए गए हैं फर्स्ट चेयरमैन जो एशियन पाम ऑयल अलायंस के। तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार आप लोग ये बन जाते हैं छोटे छोटे, तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। Global clean energy action forum जो है वो अभी यहाँ पर पीटरबर्ग में देखने को मिली यूएसए के अंदर में सितंबर में, ठीक है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है थ्री न्यू रेजिडेंट, एक यूएसए से यहाँ पर रसिया से आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। दो सॉरी एक तो यहाँ पर फर्स्ट फ्रॉम द यूएसए और दो रसिया से यहाँ पर देखने को मिलेंगे।
यूएसए के जो सेनेट के द्वारा भी रेक्टिफाई कर दिया यहाँ पर किगाली अमेंडमेंट, जो कि यहाँ पर टू द 1987 जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन से रिलेटेड था यहाँ पर, ठीक है, कि लिमिट करना है रेफ्रिजरेंट को ताकि ओजोन के ऊपर जो नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है उसको रोका जा सके। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में साइन की गई थी, तो किगाली अमेंडमेंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। जर्मनी के द्वारा नेशनलाइज किया जा रहा है कंट्री का लार्जेस्ट गैस इंपोर्टर यूनिपेर, जो करके यहाँ पर energy security against the Russia से यहाँ पर सप्लाई नहीं हो पा रही है, तो उसके चलते यहाँ पर ये काम किया जा रहा है। नीपर बोल सकते हैं, वैसे यू साइलेंट होता है आई थिंक यहाँ पर, ठीक है। बाकी अगर बात करें तो ये है बैरिंग स्टेट, तो जब रसिया और यूएसए के बीच में जो आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर ये बैरिंग स्टेट आप लोगों को देखने को मिलेगा। पांच नए शब्द जो कि आप लोग इंग्लिश को इंप्रूव करेंगे, आप लोग इनके ऊपर सेंटेंस फॉर्म करना। NDA, CDS, एसएससी, बैंकिंग में हर जगह आप लोगों से एंटोनिम सिनोनिम्स पूछे जाते हैं। पहला है रीक। रीक का मतलब होता है, आप लोग नॉर्मली रैक के नाम से याद रखते हैं कि रैक में बदबू हो गई है, ठीक है, तो गलत तरीके का स्मेल करना, ये एक गलत फ्रेगनेंस आना, ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये है। स्लम्बर का मतलब होता है नींद, ठीक है, नैप, या फिर आप लोग बोलते हैं नॉर्मली कि एक तरह डीप पीसफुल स्लीप में, माने कहते हैं जब आप लोग मेहनत करते हो तो क्या शानदार नींद आती है। मैं आप लोगों को बताऊं, मुझे पढ़ते ही नींद आ जाती है। इसका मतलब ये कि आप लोगों ने अपने दिन को ढंग से यूटिलाइज किया है। तो हमेशा कोशिश करो अपनी ज़िंदगी में अपने टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करने की। कितने ऐसे फैमिली मेम्बर है जिनको एकदम लेटती नींद आ जाती है, मतलब यानी करवटें नहीं लेनी पड़ती है लेट कर, ठीक है। अगेस्ट का मतलब होता है भौचक्का, किसी चीज़ को लेकर एक ना चौकन्ना रह जाना, ठीक है, ये क्या हो गया, ठीक है, हॉरिफिक बोल देते हैं बेसिकली। नेक्स्ट यहाँ पर स्टीर यानी कि मार्गदर्शक, ठीक है, जैसे कि आप लोग मेरा मार्गदर्शक करते रहते हैं कि सर लेक्चर को ऐसे बना लो, इसमें ये चेंज कर लो, वो चेंज कर लो, तो ये क्या होता है, मैं आप लोगों को बताता रहता हूँ कि ऐसे पढ़ लो वैसे पढ़ लो, तो हम लोग एक दूसरे के मार्गदर्शक हैं, ठीक है। तो स्टीर आप लोग याद रख सकते हैं शब्द। नेक्स्ट शब्द है यहाँ पर यह है बर्गलरी यानी कि सेंध लगाना, ठीक है, फोर्सफुल एंट्री रोबरी करना, एक तरीके से आप लोगों ने देखा अन्ना 24 घंटे चौकन्ना <laughs> याद सुना है वो, तो सेंध लगाकर बैठना ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये पांच शब्द है। रिक्वेस्ट है यार, जो भी वीक में हम लोगों ने टोटल मिलाकर सात पंजे पैंतीस, ठीक है, तो आप लोग नॉर्मल बोले तो बड़े बड़े तौर पर आप लोग बोले तो यहाँ पर, तो आप लोग देखते हैं यहाँ पर 35 शब्द तो वैसे हम लोग डायरेक्ट सीखते हैं, और इनडायरेक्ट वे में मुझे लगता है कि शायद 200 से भी ज़्यादा शब्द हो जाते होंगे आप लोग, ठीक है, एंटोनिम सिनोनिम्स को बुलाकर। तो रिवीजन करते रहा करो, वरना मैं तो पढ़ाता रहूंगा और आगे निकलता रहूंगा। आप लोग यहाँ पर इनको अगर रिवाइज नहीं करोगे फिर एग्जाम में आएंगे आप लोग बोलोगे यार ये कहाँ से आ गया, तो ये चीज़ें फिर आप लोगों को नुकसान करेंगे, आप लोगों के माइंड में नेगेटिव इंपैक्ट डालेंगे। तो कोशिश करो जो पढ़ाता हूँ उसका रिविजन जरूर करते रहा करो, ठीक है। शानदार तरीके से आंसर दिए गए थे यहाँ पर पूजा के द्वारा। आप लोग देखिए यहाँ पर अपने नाम के सामने अच्छा लगता है, पता नहीं मुझे क्या अच्छा सा लगने लगा जब आप लोग इस तरीके से नाम के सामने लगा रहे हो। तो इसी तरीके से करो यार, थोड़ा सा अपने अंदर पॉजिटिविटी लेकर आओ, ठीक है। मैंने आप लोगों से यूएनएससी के जो चीफ हैं एंटोनियो गुटरस के बारे में यहाँ पर बात की थी, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये थी पर्सनैलिटी, तो डिटेल में इनके द्वारा यहाँ पर इनके बारे में बताया गया, ठीक है, पूरा यूएन के बारे में ढंग से इन्होंने बता दिया। तो आंसर लास्ट वाले वीडियो के नीचे आप लोग जाकर देख लिया करो, उसके नीचे मैं पिन कर देता हूँ, ठीक है, तो कोई भी डाउट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। और इसी के साथ में अपनी ज़िंदगी को अच्छे से लेकर चलो, जहाँ भी कोई डाउट है उसको आप लोगों को दूर करना है और पार्टिसिपेट करना है अच्छे से चीज़ों में।
और सबसे बड़ी बात यार, फिर से वही बोलूँगा, अगर ज़िंदगी में आप लोग कुछ लेकर आना है ना, कुछ अपनी ज़िंदगी में एक अच्छा मुकाम पाना है, तो आप लोगों को डिसिप्लिन में आप लोगों को अपनी लाइफ को लाना ही पड़ेगा। जब तक डिसिप्लिन में आप लोग नहीं आओगे ना, तब तक दिक्कतें देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसी के साथ में यहाँ पर एक बच्चे ने बोला कि सर आज आप लेट हो गए, आप भी सॉरी लिखो, तो मैंने भी सॉरी वन लिख दिया था। अब ये टू नहीं होने वाला है, ठीक है, ये मैं गारंटी देता हूँ, अपनी तरफ से तो नहीं होने दूंगा। अगर कोई इंटरनेट की प्रॉब्लम, लैपटॉप पे फूक गया और कुछ और ही हो गया तो अलग बात है, पर अपनी तरफ से नहीं होने दूंगा, ठीक है। इस बात की मैं आप लोगों को गारंटी देता हूँ। तो आप लोग भी ऐसी गारंटी मुझे दो कि सर आज तो हो गया, कल से ये टाइम पर हम लोग अपना काम कंप्लीट करेंगे जो डिसाइड किया है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि इसी टाइम पर करना है जब मैं बोलता हूँ, जो आप लोगों ने डिसाइड किया है उस टाइम पर करो बस, पर लेकिन करो उसको, ठीक है। तो कैसा लगा आज का डिस्कशन जरूर बताना, फीडबैक देकर जरूर जाना, बैलेंस डाइट कैसी लगी, खाने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, हेल्थ बन रही है कि नहीं बन रही है, जो भी है जरूर बताना। नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, रिविजन जरूर कर लेना, फिर बोलोगे कि कहाँ से आ गया, पढ़ाया तो था सर, रिविजन नहीं किया इसलिए नहीं हो पाया, ठीक है, वो नहीं सुनना चाह रहा हूँ मैं। ओके, मौज लो, रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो।